बलु स्री कृष्ण कुन्हेय लाल की, सत्गुरु महराज की, स्री प्राणेनाथ प्यारे की, महरानी वाई जुराज की, महराज छत्र साल की, स्वामी स्री लाल्दासी महराज की, तिनो पुरी धाम की, समस्त सुन्दर साथ की, प्रथम लागू दो चर्ण को, धनियेन छुडायो चिन, लार्क तले लालेडिया, मेरे जीव की यही जीवन, इन पाओ तले पड़ी रहूं, धनी नजरे खुलो वातुन, पलन वालों निरखों ने त्रे, मेरे जीव की यही जीवन, प्यारे मेरे प्राण के, मोहे पले छोड़ो जिन, मेरे जीव की यही जीवन, मेरे जीव की यही जीवन, भविश्य पुराण में, राजा कहे जुगचार, बचन जोहे व्यास के, ताको करो विचार, भविश्य पुराण में, उपस्तित सद्धर्म प्राण धर्म श्रुमनी सज्जर्ण विंद सुंदर साहजी, श्रिक्रिष्न प्रणामी धर्म, निजानन्द संप्रताय अंतरगत, बितक चर्शा को प्रसंगमा, हमें उपस्तित भयकास हों, हरीक बर्ष यो श्रावन को महीना, श्रावन क्रिष्न पंचमी तितिकु दिन बाट, एक महिना व्यापी बितक चर्शा प्रसंग, महमती स्वामी श्री प्राणिनाजी महराज को समय काल देखेने, चल्दे आयको प्रसंग लाई, हमें बितक चर्शा को माध्यम बाट, श्रिक्रिष्न प्रणामी धर्म निजानन्द संप्रदाय को वस्तवीक दर्शन, वस्तवीक इतिहास धर्म को शिद्दांत, सद्गुरु महराज प्राणिनाजी को जिवन दर्शन, रा आत्मा को ब्रितांत को विशेमा चर्शागर्न को लागी उपस्तेद भैसे के कासौं। आज प्रथम दिवस को प्रसंग मा, बितक चर्शा को प्रसंग को भुमिका का कैई प्रसंग हरुको साथ महमें, चर्शा को विशे वस्तोला अगाडी बडावनेशों। स्रिक्रिष्ण प्रणामी धर्ममा, महमती प्राणिनाजी को दिव्य बाणी तार्तम बाणी। जसलाई तार्तम सागर, कुल्जम सागर, सुरूप साहें। अनेक नाम बाट तार्तम बाणी को परिचे दिनेगरींच, जस्मा चौद ग्रंथ हरुचन। र तेश चौद ग्रंथ मां, कुल्जम अठार हज्जार साथ सो अंठावन चो पाय हरुचन। र यो बाणी को विशे वायो। तेश को साथ साथ मां, और के उटा विशे सा बिराट, जहां पातल देखी परंधाम सम्म को वर्रन गरिये को सा, जस्को मां ध्यम बाट हमी आत्मा लाई, त्यू परंधाम सम्म को लक्षे मा कुर्याओन सकता साथ। लक्षे पक्कागर न सकता साथ। रतेश पचीत अरको विशे सा, बृत्ती जसलाई चर्चनी भनींच, जुन चर्चनी विशे अंतरगर पच्चिश पक्षे परंधाम को वर्रन को कुर्याओन अउदच, महहमती प्राणिनाः जी महराज ली जुन परंधाम को वर्नन बााणी को मात्यम बाता करनू भयो । तेसे लाईने सर्व प्रथम हमी चर्चनी को माध्यम बाटा, परम्धाम को वर्नन को रससादन गर्दसों, परम्धाम को विचरन गर्दसों, रतेश को साथ साथ मा और के उटा विशाय चा बितक सर्व प्रथम हमी बितक सव्दको अर्था लाई बुजने प्रयास करों, बितक वने गुके हो, बितक लाई साधरन अर्था मा हरदा खरी, जसलाई बृतान त वने रवन्ने गर्दसों, इतिहास वने रवन्ने गर्दसों, तेशोत हमी बितक को विश्यमा कुरा गर्दा खरी, त्रेता को समय मां मर्यादा पुरुषतम भगवान रामचंद्र जी आउनुभायर वहां लेकी के लिला गर्नुभायो रामाईन ग्रंथ मां ब्याख्या गरिये को चा उल्लेह गरिये को चा रामाइन ग्रंथ जहां भागवान रामचंद्र जी को जीवन बृतांत जीवन दर्शन को चर्चा गरिये को छा त्युपनी ओटा बिता गो द्वापर को समय मा लिला पुरुशतम स्रीक्रिष्ण जी आउन भायर अकस्तो कस्तो प्रकार को लिला जाहिर गर्न भायो स्रीक्रिष्ण जी को लिला को उल्लेग स्रीमद भागवत मा गरिये को छा त्युपनी ओर्थ हमा हिरने हो बने स्रीमद भागवत पने उटा वित्तक हो किन भने जहां क्रिष्ण लिला क्रिष्ण चरित्र को कुरागरिये को सा स्रिक्रिष्ण जी को लिला को वृतांत तेहां पाऊँ दसो तेशे गरे स्रिक्रिष्ण प्रणामी धर्म निजान अंद संप्रदायमा जोन वित्तक को विशयमा थी हमी चर्चा गर दसो यो वीत्ता गोहने को ब्रह्म स्रिष्टी हर को अपाविती स्रिदाज्जी महराज ले हमी आत्मा हरु लाई परम्धाम ब्रज राश अनी जागनिमा कस्तो कस्तो प्रकार को लिला हरु अनुभाव गारावन भयो अनन्द हरु दिन भयो हाम रो परम्धाम को लिला को वृतांत, ब्रजलिला को वृतांत, राश्द लिला को वृतांत, अनि यो जागनी को ब्रम्हांड को वृतांत लाई ने, बितक को रूप मा यहां उल्लेह करिये कोछ महमती प्राणिनाह जी महराज को दिव्वे बाणिमा पनी, बितक का प्रसंग का धेरील चौपाय हरू आउधाछ महमती प्राणिनाह जी ले बाणिमा बितक सब्द अनेकों चौपाय को मा ध्यम बाट चर्चा गर्न भायकोछ कलश ग्रंथ को प्रारंब माने प्राणिनाह जी महराज बन्नोंच सुनियो बाणी शुहागनी हुती जो अकत अगम्म सो बीत क कहो तुमको उड़ जासी सब भरंब तार्तम बाणी को परिचे दिन हुदै प्राणिनाह जी ले बताओ नुँ है हे शुहागन आत्मा हे ब्रह्म सिष्टी हे सैया परम्धाम बाट आयको आत्मा हरुलाई प्राणिनाह जी ले विविन नाम बाट सम्भोधन गरन भाये को छा रज्वन च उपैं हमी उच्वागन गरी रहे का छो ये सउपैं में प्राणिनाह जी ले शुहागीन सव्दवात सम्भोधन गरन भायो परम्धाम को आत्मा लाई शुनियो वाणी स्वागनी हे स्वागीन आत्मा हो हे ब्रह्म सिष्टी हो यो वाणी लाई श्रवन गरा यो बचन लाई श्रवन गरा कुण वाणी कुण वचन भंदा तार्तम बाणी को मां ध्यम बाट जुन कुरा जाहर भई रहे को छा जुन बाणी आज सम्म संसार मां होती जो अकथ अगम होती यानि की थियो अकात्र अगम को रूप मां थियो अकाथ वने को जुन बिशय मां कईले पनी कसले पनी भनने न सके को व्याख्या ना गरेको चर्चा ना गरेको तेसलाई अकाथ वनेर वनींच अगम भनेको जहां सम्म कसे को पहुंचने ना पुगेको कोई त्यासम पुग नहीं न सकेको कशेले जानने न सकेको तेसला है अगम भने रभनींचा परम्धाम को विशया ब्रह्म लिला को विशया ब्रह्म स्रिष्टी को आपाबिती तार्तम को माध्यम बाट प्राणिनाह जी ले जुन विशया जाहिर गर्दे होनुचा प्राणिनाह जी महराज ले तार्तम को माध्यम बाट यो विशया माथी खुलासा गर्णुभन्दा अगाडी यो परम्धाम को लिला परम्धाम को वर्नन ब्रह्म स्रिष्टी को आपाबिती यो संसार को विशया मा ना तकसे लाए था थियो ना तकसे ले तेस पिशय माचरचा नहीं गरिये को थियो तेस कारण प्राणिनाह जी ले वन्वायो होती जो अकत्र अगम अणि त्यो अकत्र अगम बाणी परम्धाम को वाणी वने को कसको लिला होता कसको कुरा होता बंदा प्रणिनाह जी अगाडी बन्लोंचा सु बीतक कहों तुमको यो तिम्रो आफने वितक हो तिम्रो आफने बृतांत हो त्यू बीतक मा बताऊना गई रहे कुछ हे आत्मा उड़ जासी सब भरम्मा जुन वितक को स्रवन गरे रहा बाणि को स्रवन गरे रह जुन प्रसंग को स्रवन गरे रहा आंतर ही दय को भ्राम उड़ चा मेंड़ छा रिदय निशंक हो दचा आत्मा जागरीत हो दचा प्रणिनाह जी महराज लिप प्रम्धाम बाता आयका आत्मा ह्रुलाई संसार वाट पुनह जागरेत गरावन को लागी परम्धाम के कुरा ब्रह्मा आत्मा के ब्रितांत को प्रसंग लाई बाणी को माध्यम बाट चर्चा गर्न भाय को छा त्यो प्रसंग अलाई पनी प्राणिनाह जिले बाणिमा बितक भन्ने सब्द प्रयोगर्न भायको छा प्राणिनाह जिले आफने प्रसंग मा पनी आफने जिवन दर्शन को प्रसंग अलाई पनी बितक सब्द कसरी प्रयोगर्न भायको छा ता बंदा सदगुर महराज को चरण सरण मा जानु भन्दा पहला आफनो इस्तिती कस्तो थियो मेरे दिल की देखियो दरदना कच्छु इसक ना सेवा ना बंदगी यह मेरी बितक इंद्रावती आत्म महराज ठाकुर जवसम्मन इजानन्द चार्य सत्गुरुस्ति देव चंद्रजी महराज को चरण सरण मा पुग्णु भाय को थिये ना त्यो भन्दा अगाडी को आफनो इतिहांस आफनो बितक बताऊन हो दैवन्दूंचा मेरे दिल की देखियो मेरो दिल को इस्तिती हिरन होस दर्द ना कसू इसक नत मेरो दिल मा दर्द थियो नत इसक नहीं थियो ना सेवा ना बंदगी नत मेरो दिल मा मेरो रेदाय मा सेवा को भाव थियो नत बंदगी घरने कुने कला थियो यह मेरी बितक यो मेरो बितक हो यो मेरो एथार्थ बृतान्त हो एस तो प्रकार ले हेरने हो वने प्राणिनाह जी ले बाणिमा जगा जगामा बितक सब्द प्रयोगर्न भायको छा तबितक मतलब बृतान्त तो प्रणिनाह जी महराज ले बाणि मां बिता कहां वाट प्रारंब गर्न भाय को छा ना इस्षोर ना मूल प्रकृती ता दिने की कहों आपा भीती यो स्रिष्ठी को विस्तार गर्ने मूल सकती इस्षोर यानिकी आदिनाराइन रजस को इच्छा सकती जसलाई मूल प्रकृती भने रभनिये को छा जव छार पुरोष आदिनाराइन र मूल प्रकृती को पनी उत्पती भाय को छिये ना ता दिने की कहों आपा भीती त्यो दिन को हमी आत्माहर को बीश मा घटिये को घटना ब्रितांत को बिशय मा मचरचा गरन गई रहे को छो उल्ले करन गई रहे को छो प्रणिनाराजी महराज ले बाणि मा परम्धाम बाट यानिकी स्त्रिष्टिको उत्पती हुनु भन्दापनी पहला देखी को प्रसंग बाट बितक को प्रसंग यानिकी ब्रह्मात महर को ब् जोने वित्तक को हमिए आजेवाट्र स्रवन गरन गई रहे का सौन याहां पनी ब्रह्मस्त्रिष्टिको आपा बिती च्छा प्रह्मस्त्रिश्टिको बृतान टेल्टको रचेइटा को निक्षा को नंचे किनवने सबई भंदा पहला कुने पनी ग्रंथ भित्र फ्रवेश गर्ण भंदा पहला हमिले ग्रंथ को भुमिका को विशय मार ग्रंथ को लेखक को हो लेखक को परिचे को विशय मापनी केच चर्चा गर्ण परदश जब प्राणिनाह जी महराज को वाणी को विशय को कुरा आऊँदच ता हमी सवैलाय थाच वाणी महमती प्राणिनाह जी को स्रीमुख वाट प्रस्थूटीत भाई को वाणी हो ता जुन वितक को हमी स्रवन गरन गई रहे काच हो तो यो वितक लाल्लाशी महराज द्वारा लिखिये को वितक हो तेशोत प्रणामी समाज मां आज़े हिरने हो वने एक दर्जन भंदापनी अधीक वितक हरुछन सवेई वितक को आफणू आफणू महत्तो चा तर तेशमा मुख्य वितक वने को लाल्लाशी महराज द्वारा रचीत वितक हो जोन वितक को प्रसंग द्वारा हमी एक महिना सम्म अगाडी चर्चा स्रवन गरनेशों मुख्य रूप मा लाल्लाशी महराज को वितक को प्रसंग वितक को चौपाय को आधार मा रक्केई प्रसंग हरु लाल्दाशी महराज ले कती प्रसंग हरो सांकेतीक रुपमा सारामस रुपमा चर्चा गरनु भाय को छा लेखनु भाय को छा जोन प्रसंग हरुलाई अन्य वित्तकार हर ले के खुलासा गरर लेखनु भाय को छा त्यू प्रसंग हरुलाइपनी हमी प्रसंग अनुसार साथ मा जोड़ दिनेशों रहे यो वित्तक को लेखक भने को लाल्दाशी महराज होनुँच लाल्दाशी महराज को होनुच वहां को परिशेक विशेम अगाडी हमी फेरी चर्चा गरनेशों तर मैले ऐले यहां साराम सरुपम की भन्न चाहे को बंदा बितक सब्द को आर्थ बृतांत हो इतिहास हो यहां ब्रह्म सिष्टी को बृतांत सच शदगुरु प्राणियाहजी को बृतांत सच रशास्त्र को भासमयोटा परिचे दिने हो बने मैले जशरी पहला बने त्रेता को समय मैं आउनुभाई को मरियाधा पुरुसोतम भगवान रामचंद्र जी को जिवन दर्शन जिवन चरित्र बितक रामायन मैं जशरी हमी पाउदच हो द्वापर को समय मैं आउनुभाई को लिला पुरुसोतम स्रिकृष्ण जी को बितक स्रिमत भागवत मैं हमी प्रसंग अनुसार चर्चा गर्दे जाने शूँ तर अईले मौ प्रथम दिन को यो भुमिका को प्रसंग मा के साराम्च प्रसंग अरलाई मात्र चर्चा मा ल्याई राखे कुछू तो यो वितक वरितान्त सास्त्र को इशापली बुद्ध कल के उतार को वितक जो सद्गूरु प्राणिनाहजी को सुरूप मा उनवायो यो वस्तव मा ब्रह्मा आत्मा हरु को वरितान्त हो ब्रह्मा आत्मा भने को परम्धाम बट आयको हामी आत्मा हरु को आफने वरितान्त तो यू वितक स्रवन गर्णु को आश्य के हो वितक स्रवन गर्णु परने के जरुरी सा बंदा स्रीमद्व हागवत को योटा प्रसंग मार्कंड रेशी को कथा को प्रसंग जोन प्रसंग लाई महामती प्राणिना जिले बाणी मां तीन जगा मां मार्कंडे को दृष्टां अगाडि मनें प्रसंग मां श्रवन योपनी गर्ने शों यो बितक को रचय जो ल्लाला हि महराज होनुचा वहां को जागनी को प्रसंग मापनी प्राणिनाह जी महराज ले मारकंडे रेशी को दृष्टांत को प्रसंग द्वारा ने वहां को आत्मा जागरेद गरावन भाय को थियो इस सबी प्रसंग हरु हमें अगाडी खलासा गरदे जाने चों तरह अईले मैं या साराम सुरु में के बताय राखे कुछ हो ता बंदा बितक्स रवन गर्न को आशे के हो अर्थ के हो किना जरूरत छा बंदा मारकंडे रिशी ले भगवान संग भन्नु भाय को थियो हे भगवान जी मैं ले तपाइं को माया लाई जीते को शुँ तरह भगवान जी ले जब मारकंडे रिशी ले आफनो माया वी शक्ति को परिचे दिनु भायो मारकंडे रिशी धोविनी वनेर वशे को अवस्थामा फेरी भगवान जी श्वयं ब्रह्मन भेश में जानु भायरा मारकंडी रीशिके आफनी बृतान त आफनी कहानी सुनावन भयो जब तेह कहानी सुनाओ दई सुनाओ दई सुनाओ दई जादा करी अंतीम मा धोविनी कुरूपमा रहेको मारकंडी रिशी लाई ब्राह्मन भेश्मा आउन भयको भगवान जिली सुनाउन भयको आफनी बृतांत आफनी कहानी सुनाउदा अरे जो तो मोथ हैं बनेर जागता करीता धोविनी मारकंडी रिशी को अपनो असली सुरूपमा आउन भयको यू प्रसंग प्राह्मन आप्वानी नावजिली द्रिश्टांत कुरूपमा बाणी मा प्रस्तूत गरन भयको छः यू प्रसंग बाटां हमिले कि बुज़्ण पर्द मदमस तमने गरताप श्रीढात जी महराज ले कि आ순क स्कुमा पर के बैसे कर अह रहा को सब्सक्राइब सभाब हाला खमा। देखिए ओ आक्षेशर व्रbach कु विश्यमा श्रीराज्य महराज लें मेले प्रश्ण गरीयों अक्षेशर व्रक कु विश्यमा परिश्य समय पाइक महराज भंмов हो आक्षेशर व्र हुश्यमा द fusion लित श्रीरीमें मया भेला भीविराज्यव आफ़ी 610 स divine हमी ले अक्षिर को खेल हेरने माग गरियू राजी महरास ले अक्षिर को खेल मायवी खेल बहुत बलसाली छा आफुली आफुलाई विर्शिने छा धनिलाई विर्शिने छा धामलाई विर्शिने छा बहुत पटक स्रेडाज जिले मना गरनो भायो तरहामी आत्म हरुले आफ आर्मा आयरा हमी इस्तो प्रकार ले भूले रवश्यूं प्रणिनाजी महराजवनुंचा फरेवी ले जाए मेरी रूहे तु आंके खोल बीच वक्का में वैट के तेंकिनसों किया कॉल फरेवी ले जाए मेरी रूहे तु आंके खोल यो मायवी भुलन को वजार ले, माया को प्रवावले आत्माला इस्तो प्रकार ले बहाई रहे कोछा, प्रवावीत बनाई रहे कोछा, नत परम्भाम को सुद्धी रहे, नत धनी को सुद्धी रहे, नत स्वैम आफुले आफुले आत्मा रूप मा पहचान गरना सक्यो, धाम्धने श्रिडाजी महराज स्वयम सत्गुरु स्वरूपमा प्राणिनाशी स्वरूपमा आउनुभायरा तार्तम बाणी को माध्यम बाटा परम्धाम को बृतांत ब्रह्मात्मा हरको आपा वितिने सुनाई रहनुभायको छा अब यो वाणी को स्रवन गरेरा यो बित्तक को स्रवन गरेरा आफने इतिहास आफने वित्तांत आफने आपा विति स्रवन गरेरा ब्रह्मात्माले पनी तेसरीने होस मा आउनुछा परम्धाम मुल मिलाम जागरीत होनुछा जसरी धोविनी को रूप मा गायरा भुली रहे को मारकंडिरीशी भगवान जिले ब्राम्मल भेश मा जानु भायरा मारकंडिरीशी के कहानी सुनाऊनों हो दाखरी जसरी धोविनी मारकंडिरीशी को रूप मा अफ्ष्व असली सुरूप मा जागरेत होनु भायो तेसे गरी यो वितको स्रवन गरेड़ा, मैली पहला पनी भने वितक भने को अन्य को ने विशय होई न, ब्रह्म स्रिष्टि को आफने आपावीती हो, परम्धाम्म हमी स्रिडाजी महराज को साथ मा कस्तु प्रकार ले अनंदमे लिला गरद थियों, कस्तु प्रकार को अनंदमा रमन गर फिरी जागनी को लिला, इस सवे लिला को प्रसंग माथी वितको माध्यम बाटा चर्चा गराउनों हैरा, यो प्रयास करिये को चा, परम्धाम बाटा आयरा संसार मा भुले का आत्मा हर लिपनी, आफनो नीज शुरूप, नीज आत्मा को पहचान करना सकियोस, आफनो वस् वितक चर्चा को श्रवर्न घरना, अत्यन्त आवसेक छा, अत्यन्त जरूरी छा. तेज कारण हमिलाई, स्रिडाजी को क्रीपावाट सद्गुरु प्रणिनाजी को क्रीपावाट नहीं, प्रणिनाजी महराज को जीवन काल को अंतीम समय देखी, बिक्रम संबत सत्रसो एकाउन्नो को समय मा जब प्रणिनाजी को धाम गमन भायो, तेज समय देखी नहीं, यो वेतक को लेखनेर चर्चागरने प्रसंग प्रतेक वर्ष श्रावन क्रिष्ण पंचमी तीथिको दीन देकी प्रारंब भायरा भाद्र क्रिष्ण सब्तमी तीथिको दीन सम्म एक महिना सम्म निरंतर चर्चाहुने हर एक वर्ष को हम्रुयू सैधान्तिक पर्व हो। शोई पर्भा अनुशार स्रिडाज जी को क्रीपा सद गुरु प्रणिन्या जी को क्रीपार गुरु परंपराले हमिला देखाउनु भाय को मार्ग को अनुशरन गर दई एस पर सपनी हमी बितक सर्शा को वैठ्षक मा उपस्तीद भैसे के कास हूँ बितक सर्शा को मा धिम्बात आफने बृतान आफने लिला को चिंतन गरे रहा हामिले आफनु नीजि सरूप परात्म सरूप मा पुनह जागरीत हुनु परदचा योने भी तक्सरवन गर्न को एक मात्र लक्ष्य हो हामरो सुरत अले परंधाम मा केंद्रीत गर्न सक्योष परात्म सरूप मा केंद्रीत गर्न सक्योष रपरात्मा सुरुपमा जागरीत हुना सक्योस महमती प्रणिनाः जी आफनो बाणिमा भन्नुन्च सुरत एक एराखियो मुल मिलावे माहें श्याम श्यामा जी साथ जी तले वोम वैठे जाहें हमरो सुर्ता लाए हमरो चित वृत्ती लाए अफनो चिंतन लाए परम्धाम को मुल मिलावा को वैठाक मा श्याम यानि के स्रिडाजी महराज अक्सिराती तो धनी स्यामा श्यामा जी महराणी साथ जी बारह जज्यार भ्रम्प्रिया हरू परात्म सुरूप मा बिद्दे मांचन शुरता रूप मा संसार मा जगनाट खेल देखना कलागी आयका शन ता आफनो नीज शरूप जो परम्धाम को मुल मिलावा को वैठाक माचा आत्मा हरुको जसलाई परात्मा सरूप भने रवनींचा प्राणिना जिले परात्मा सरूप को भिशैमा भन्नु भायो जो मुल सरूप है अपना जाको कहिए परात्म सो परातमा लेके बिलसियो संग खसम जो मोल सरुप है अपना परम्धाम को मुल मिलाव मा आत्मा कुझन मोल सरुप चा परातमा सरुप जाको कहिए परातमा जसलाई परातमा सरुप भनर बनें चा शो परातम संग लेके त्यु परातम सुरुकमा आत्मा जागरेद भायर त्यु परातम सुरुकमा उठेरा उनहा बिलशिये संग खसम, खसम अक्षिराति धामदने स्रेडाजी महराज को सात्मा, पच्चिश पक्ष परंगाम को अस्त प्रहर को लिलामा, हामिले पुनहा अनुहाओ गरनुचा, त्याहा संम्म खो लक्षिरा आखे राए, हामिली यो वितक चरशाको स्रवण गरनुपर दाचा। त वितक चर्चा को प्रसंग मां भुमिका को प्रसंग मां थी चर्चा गरनु परता। युवितग्रंथा जशरी मैले भने लालदशी महरात ले ले लेकनु भायो कईले लेकनु भायो कम लेकनु भायो रह्यो वितग चरचा स्यावन कृष्ण पंचमे की देन बातने चरचा गरने प्रसंग कक्शरी रह्यो ये प्रस्वंग हरुमाती हमें चर्चागरनेशों अक्षिरातित धामधनी पूर ब्रम्ह परमात्म स्रिडाल्जी महराज ले आफनो दिव्य परम्धाम को दिव्य आत्मा ब्रम्ह आत्मा हरुलाई असत जड़ दुखमय संसार जगनाटक देखाऊनु भायरा परम्धाम को अद्वेत प्रेम्र स्रिडाल्जी महराज को पात्साइलाई समझाओना को लागी अक्षिर ब्रम्ह को माध्यम बाटा यो नस्वर जकत च्छार स्रिष्टी को रचनागरनु भायरा अठाई श्वर द्वापर को समयमा ब्रम्ह आत्मा हरुलाई ब्रजबधू को रूपम उतार नुभायो श्वयम अक्षिराति धामधनी स्रिडाजी महराज ब्रज़ मंदल्मा स्रिक्रिष्ण को रूपमा पदार नुभायो श्यामजी महरानी राधा सुरूग मा पधारु भायो इस्तो प्रकारली परम्हाम को लिला पचि हमी आत्म हरो ब्रज मंडल मा आयो अक्षि राती धाम धनी को साथ मा ब्रज मंडल मा एगहार बर्स बाउन दिन परियंता त्यहाँ ब्रज लिला जाहिर भायो एक ढार वर्ष बाउन्य दिन बरजलिला पुराभः बची बाउन्य दीन को संधिया सरद कुणम को संधिया मा स्रेक्रेश्ण जी ले ब्रिंदा बनमा जानू हैरा प्रेमरुपी बंसी नाद गरनूँ है श्रीक्रिश्च्न जी को बनसी को नाधमा सकिहरू ले आफ नो आफ नाम सुने रहा। यो काल माया को ब्रह्माण्ड ब्रजमंदल वाट सकिहरू अब राशमंदल तरफा योग माया को ब्रह्माण्ड तरफा प्रवेष गर्दसनुंं ब्यहद्ध भुमिकामा इस्तित, अक्षर व्रह्म को चित्त अंतस्करण केवल व्रह्म को धाम, जह योग माया को ब्रह्मान्द को रचना गर्म भायरा। अक्षराती धाम्धनी स्रिराज्जी महरासले हमी आत्माहरलाय रसराश को अनंद प्रदान गर्मभायो। रजव राश्टिला पुरावयो फिरी एतातिर स्रिष्टी संचालन हुदसा तर ब्रज़ लिलार राश्टिला हेरी सके पची अनुभाव गरी सके पची पनी परम्हाम बाटाय का बारहजार ब्रह्मा आत्मा हरुमदे तामशी शकीहर को दिल मा असत जड़ दुखमय खेल बियोक को खेल हेरने इच्छा पुरा नवहय को कारण लेगर दा अक्षिराति धाम धनी स्रिडाजी को हुकुम द्वारा नहीं यो तेस्तुर ब्रह्मांड जागनी को ब्रह्मांड को रचना भायो जागनी को ब्रह्मांड मा सर्वप्रथं कलियोक शुरुभाई को तिन हजार सेसो साथ वर्ष को समय बेतीद भाय पची रास्तिला खेलन होने स्रिकृष्ण जी को सक्त नहीं आरब को भुमी मा रसुल महमद सहेब को रूप मा आउन भायरा कुरान गरंथ को मा ध्यम बाटा परमात्मा को सक्ति येस धर्ति मा आउन होने कुरान को सब्द को मा ध्यम बाटा भविश्य वानी को रूप मा रसुल महमद सहेब ले राखन भायो वहाले आफनो सब्द मा भ हनु भायो मौ गए को हजार बरसक वजए रोह बाला इमाम मे दी को दू लुठ कू रूइं इमाम मे दी को रूइं खुदा यह ने की परमात मा स्वैंब नइ 녈 यस सधरति मा कजा गर लगी न की न्याई गर न को लागी काजी को तो लो भी मा तियो समय निश्येद गर्न भायरा परमात्मा को सत्ता, खुदा को सत्ता, रुह अल्ला इमाम मेदी को रूप मा यस धर्ति मा जाहर होने कुरा, कुरान को भविश्यवानी को रूप मा राखी दिन भायो, एता तिर हिंदु धर्मा ग्रंत हरुमा पनी, परमात्मा को अलोगी क ती ब्रह्म्म आत्म हरु ती दिब्व्य आत्म हरु ते डिब्व्य आत्म हरु को प्रभॉले करदाखिरी क्रिपाले करदाखिरी संसार का नसर जीव हरुपनी अखंड मौक्ष प्राफ्त गर्नेशन इस्ता इस्ता खाल का अलोकीक भयुशिवानी का सब्द हरू धार्म सास्त्रमा यत्र तत्र सर्वत्र चर्चा परिचर्चा होन थालियो समय वेतीद होने गयो 28 कलियों को 4660 वर्ष को समय वेतीद भयो रसुल महमद साहेव धर्थिवाट जानुभय को 1000 साल को लागी केई समय नौ से 90 वर्ष नौ मैना को समय वेतीद भयो विक्रमा दित्य को समय अनुशार विक्रम संबत 138 को समय चल देथियो विक्रम संबत 138 आसोज सुक्ल चत्तुर दसी तीथि को दीन मारवार देश को उमरकूर्ट भन्नी गाउमा मत्व महतार कुमरवाई को पुत्र को रूपमा एक बालक को जन्म हुदचा वहाँ भित्र नहीं अक्षिनातीत दिब्ब परम्धाम को श्यामा सक्ती जागरेत बुद्धी को सक्ती और रसुल महमद साहेब ले भविशेवानी गर्नों भय अनसार रुह अल्ला को सक्ती परम्धाम को 12000 ब्रह्म प्रियामत दे सुन्दरवाई सक्की को बासना अनि इस सवई सक्ती हरु लाए एक पात्र कुरूप मा धर्ति को उत्ताव जियू एस तो प्रकार ले पंच सक्ती पंच दैवत ले साथ मा लिनुभायरा श्री देव चंदरजी महराज को प्रकट होदा छा इप्रसंगहरु माति हमी बिस्त्रेत रुप मा अगाडी चर्चा गरने ने शो तरह अईले मा भुमिका को रुप मा साराम सा प्रसंगहरु चर्चा गरी राके को छो स्री देव चंदरजी महराज को बाले अवस्ता देखने को हम कस्षिती संसार मौ को हूँ यो संसार के हूँ यो जगत को माली का आत्मा को माली को हूना चाअ इस तुखाल को अलो की को प्रश्ट नहरू रिदाय मा प्रस्पुटी तहूना तखाले ओ ब्रह्मतत्तो को खोजी करने जिग्यासल है आफनो दिल में लिनु भायरा सत्र वर्ष को उमेर में देव चंदरजी महराज ले आफनो जन्म भुमी उमर कोट बाट अगाड़ी बढ़नु भायरा कच्छ देश में पुखनो दच उमर कोट बाट कच्छ जाने क्रमा परमात्माली हुकुम को सुरुप में दर्शन पनी दिनु भायरा कच्छ देश में जानु है रह वहले चार वर्ष सम्म भिन्न भिन्न धर्म संप्रदाया मत्मतांतर पंथा अनेक सादू संत सन्याशिहर को संगत गरनु दच्छ साधना को क्रमा वहले मस्सीतमा गर मुल्ला को पनी संगत गरनु भायरा तर कहीं पनी वहले ब्रह्म तत्त को जिग्या समेटाओने खालको उपदेश कसली पनी दिन सके न फेरी त्यहमट अगाडी बढ़नु हुदै भोजना गर्मा पुगनु भायरा गुरहरिदाजी को शानित्यमा रहनु भायरा चार वर्ष सम भोजना गर्मा वहले साधना गरनु भायो सास्त्र को अध्यान गरनु भायो वह को निष्टा त्याक तप्स्यार भोवाट श्यमपरमात्मा प्रसन्द हुन भायर भोजण गर्माने परमात्माले वहालाई ब्रज़को सुरूपमा बृंदावणमा दर्सन दिनवायो माहाँ को स्ळाधना को क्रमा यो दोस्तरो दर्सन थियो जावब होजनगर माहा लाए दोस्तरो दर्सन स्री कृष्ण को सुरुप मा मिलदाचा स्री देव चंद्रजी ले सोचन भायो मेरो इस्ट मेरो मालीक मेरो परमात्मा भाने को स्री कृष्ण जी ने हुनाचा क्रिष्ण भप्ति को गहराय मा डूपन को लागी अजे अगाडी वहां बढ़नों हो दें आफनो जिवन को पत्चीस वर्स को अमेर मा स्रीदेव चंद्र जी जामनगर को भूई मा पुगनों भायो जामनगर मा जानों भायरा आफनो जिवन को 26 वर्स को अमेर दिखी वहां ले जामनगर माने श्याम जी को मंदीर मा कान जी भट जी द्वारा स्रीमद भागवत को स्रवन गरना थालनों भायो निरंतर स्रीमद भागवत स्रवन गरनों हो देई 14 वर्ष सम्मा वहाले निष्टा पुर्वक स्रीमत भागबत को अदेन गरन भायो चिंतन गरन भायो वहा को जिवन को 40 वर्ष को मेर हुदा चा स्रीदेव चंद्रजी को जिग्यासा, खोज, त्याक, तपस्या, स्रद्दा, निष्टा और भावना इस सवैवाठ प्रभावीत हुनु भायरा अक्षिरातीत पूर्ण व्रम्ह परमात्म स्रीडाजी महराज ले 40 वर्ष को मेर मा स्रीदेव चंद्रजी महराज ले जोन आसन मा बश्नु भायर 14 वर्ष दिकी निरं तर निष्टा फुर्वक स्रीमद भाग्व स्रवन गर्दै हुनु त्यो तेहीं आसन मा 40 वर्ष को मेर मा वया किसोर अती सुन्दर सोरुप खिला जो व्रिंदावन व्रिंदावन मा रास भिहारी सुरुप मा अक्षिरातीत धाम्द निले दर्षन दिन भायो बलो स्री कृष्ण कनहे लाले के दर्षन को समय मा स्त्री देवचंदर जी महराज लई पांच वट अनादी का प्रश्ण हरु सोतनु भायो तर देवचंदर जी यहां को वुद्धी अनुसार अईले समको साधना अनुसारती पांचे प्रश्ण का जवाब दिन सकनु भायना फेरी दर्षन्दिने वाला स्रूप ले तार्तम बीज मंत्र प्रदान गर्न हो दे इसको साथ सात्मा स्त्रिष्टि को कार्य कारण महा कारण अनि आत्मा हरु संसार मा कसरी आयका ज़न देवचंदर जी को स्रूप को अंतर आत्मा को परिचाया इस सवे विशाय मा विस्त्र जानकरी गरावन भायो दर्संदिने वाला स्वरूब अन्यों छा देव चंद्र जी तिम्रुव यो शरीर को नाम तो देव चंद्र हो तर तिमी भेत्र जुन आत्म सक्ति बिद्धेमान छा देव्य परंभाम को बारहजार ब्रह्म प्रिया हरू स्रिडाजिक को अंगना हरू म देव चंद्र वाई सक्की को वाशन तिमी भेत्र बिद्धेमान छा परंधाम मा रहेर अक्षेर ब्रह्म को असा जड़ दुखमय खेल देखने इच्छागरे को कारण ले करदा खरी तिमीले सर्व प्रथम यस नसुर जगत अंतरगत ब्रजमंडल मा उनु परियो ब्रजमं पुटाज फेलर घेल मा मिली तिमी हुबस्दी तस बसंदर्वे शखें तिमी एकल यह सन्सार को खेल हेरी राखे को यह तो आज्यागेban सिफरे शिंस से पर हजर पिस घर गर्शनी नेधीी, क हुई थै पैर हो वादरकु मनम्रूनाए 1724 कि व्ले बीग्रेदै के इस पुल्दोद कि के चिह वादोड़ मोर्य आज्यागें अद्धनि ती आत्मा हरुलाई कसरी पहचानगरने कांचंती आत्मा हरू दर्संदीने वाला प्रणुप धाम दनी श्रुक ले ती आत्मा हरूलाई पहचानगरने दिभ्ब दृष्टी अनि आत्मा जागरेद गराऊने जुन बेज मंत्र तार्तम मंत्र शोड अक्षिरी ऐक इस्थान में रहेरा जागनी कार राला अगारी बढ़ाऊ देगरनो धाम धनीले शरी देवचंद्र जिला तो आग्या गरनो भायो सास्त्र का संपुर्ण रहस्य हरु खोल는지 आग्या स्री देवचंद्र जलाय देनु भायो इस सवेह कुला हरूँ भैशा के पाची दियान अवस्था मनेश अवफेरी दरसंदीने वाला सरूपले देवचंदर जलाई सोत नुभायो मैले अईले समती मिलाई वार वार तीन परतक्सम दरसंदी आवा इस्टरीम प्रतक्षिरूप में दर्संदिने शोईना के सोद्नु सबने सोद के वन्नु सबने वन्नु हुदा देवचंद्र जिले वन्नु भायो धनी तपैं कहा जानोंच दर्संदिने वाला सुरूप बन्नोंच तुम्हारे अंदर आकार में आयके बैठे हम पमतिम्रों अंतर हिदय वित्रा आयर वस्नेशू देवचंद्र जिले वन्नु भायो धनी जब तबै मेरों हिदय वित्रा आयर वस्नु उन्चाब मेले सोद्नु ने के जरूराच दर्संदिने वाला सुरूप देवचंद्र जी को रिदय वित्रा विराश्मान हुनु भायो तेशकारण हमी देवचंद्र जी को नाम को महिमा गाउंदसों सेवा पुझ्या को मैध्यमबाट चिंतन करदसों बंदो सत्गुरु चरन को करू सुप्रीम प्रणाम अशुबहरन मंगल करन स्ट्री देवचंद्र जी नाम स्ट्री देवचंद्र जी को दर्स दियो जो है पूरण रूप तारतम को तत्तो कहो हृदय बैठे स्वरूप देवचंद्र जी को नाम एती पावल एती कल्यानकारी एती महिमावान कसरी भायो देवचंद्र जी को दर्श दियो जो है पूरण रूप देवचंद्र जी लाए दर्शंदिने वाला सरुव श्वैम पूर्ण ब्रम्ह परमात्म सरुव होनुच तार्तम को तत्तो कहो रिदय बैठे शरूब तार्तम को वेज तत्तो वताउनो भायरत्यो शरूब रिदय धाम वित्रने बिराज मानों भायो आव ध्यान अवस्थामा नई स्री देव चंदर जी महराज लाई आफ वशे को यो इस्थान देखी लिए रा हद ब्यहद अक्षिर अक्षिरातीत को दर्शन हो देई पच्चिस वक्षे परम्धाम को दर्शन आफनो परात्म सरूब को दर्शन स्री राज जी को नोरी सरूब को दर्शन हो देच्छ स्रिष्टिको कार्य कारण महा कारण का सारा प्रसंग हरु खुलासा हुदाच सास्त्र बेद उपनी सद का रहस्ते हरु खुलासा हुदाच अब देव चंद्रजी लाई नए सद्गुरु को नाम बाट चीनिंच सद्गुरु को नाम बाट जानिंच देव चंद्र जी को टाइटल अवस्द गुरु सुरुव भायो बुलूसरी सद गुरु महराज के महमती प्रणिनाह जीले सद गुरु सुरुव को परिशे दिन हुदै वाणी मा भन्न भाय को छा सद गुरु मेरा स्याम जी मैं अहनेस चरने रहो शनमंद मेरा याहिसों ताथे सदा सुखलों शद गुरु सुरुव को हुनंच शद गुरु मेरा स्याम जी स्याम यानि के अकसराते स्ट्रि कृष्ण जी जो दर्शन को समय में स्रिदेव चंद्र जी कुर इदय भेत्र विराजमान हुन भायो तियु सुरुप ने ंस Department शुरूप बाट प्रसिद्ध हुनु भेयो नौ वर्ष सम्म सद्गुरु महराज गांग जी भाई को घर्मा बशनु भायरा जागनी कार्दिय गर्णु हुँचा तेश्वशी फिरी अगाडी वड़नु हैरा सद्गुरु महराज ले जाम नगर को भुमिमा नहीं एक महान तिर्थेस्थान जो स्रीकृष्ण प्रणामी धर्म को प्रमोक्र प्रथम तिर्थेस्थान स्रीपास नौतन पुरी धाम को इस्थापना गर्णु भायो बलो स्रीपास नौतन पुरी धाम की अब अगाडी सद्गुरु महराज ले नोतन पुरी धाम अवस्टन भायरा नहीं जागनी को कार्य गर्न होदा चा तार्तम पाउन भाय देखी अथा बाद 40 वर्ष को साधन अपुरा भाय देखी अगाडी 34 वर्ष समस्द्गुरु महराज ले निरंतर तार्तम कुमाध्यम बट जागनी करनो भायो आफनो समय काल्मा निजानन्द चार्य सद्गुरु महराज ले 313 परमधाम बट आयका अब्रमात महरला जागरेद गराऊनो भायो जस्मद्द्ग अग्रगन्यात्मा जामनगर को हुमिमाने केशब ठाकुर धनवाई माता को चौंथो पुत्र को रुपमा बिक्रम संबत सोरसो पचुत्तर को समयमा प्रकट हुनवाई को बालक जस्को बाल्ले अवस्ताम स्री महराज ठाकुर नाम राखियो बार वर्ष दुए मैना दस दिन को अल्प उमेर माने स्री महराज ठाकुर निजानन्द चार्य सद्गुर स्री देव चंद्रजी महराज को चरण सरण मा पुग्णु भायो महराष ठाकुर सदगुर को चरण मेह पुगनु हनि वित्ति के शदगुर महराष ले महराष ठाकुर भेत्रा परंधाम को बारा हज्जार आत्मा हरुमत दे शिर्दार आत्मा महान आत्मा इंद्रावती सखि को वास्णालाई पहचान गर नुब है उ ती स्वाचिप हैर इंद्रावती आत्मालाय ज्ञ्न कु मैं भट्रेम को मैंने भट्रेम मैं मैं भर्योक आनेक प्रकार पूर्ण रूपले जागरीद गर आए दिनम प्रकृतिक शरीर सांत हुने समय आयो। स्त्री महराज थाकृर इंद्रावतिक वाष्णालाई जागनी को सारा आकार्य शोंपी नुभायर बिक्रम संबत्चत्रसो बार को समय मा निजानन दचार्य सत्गुरु स्त्री देव चंद्रजी महराज इंद्रावतिको हिदय रुपी परम्धाम आनने प्रस्तान गर्न होद सा बलुस्तरी सद्गुरु महराज को धाम गवंबन पची जवत्यों सद्गुरु महराज भित्र को आवेश सकती इंद्रावति आत्मा को हिदै धाम भित्रा विराजमान भायर अब जागनी को कार्य मा अगाडी वर्ड नुभायर शा सा वाहा लाईने अब प्राणिनाह ज जसको बाल्य अवस्नाम महराज ठाकुर नाम थियो सद्गुर महराज को चरण सरण मा पुगनुभाय पेची इंद्रावती बास्ना को रुप मा पहचान गरनुभाय रहे इंद्रावती नाम बाट चिनींच वहां वित्रने अक्सिराती धाम धनी को पूर्ण आवेश सक्ति र अगाड़ी जागनी को कार्य मा निकलीन होदा चा वहां लाई ने प्राणिनाह जी को नाम बाट चिनींच वलोसरी प्राणिनाथि प्यारी की प्राणिनाहजी महराज ले सद्गुरु महराज को गादीमा गुरुपुत्र विहारी जिलाय राहनु भयो रो आव प्राणिनाहजी अगाडी धर्म प्रचार को कार्येमा निकलीन होदा चा के माया का जड़का हरू माया ले अफनो शक्ती अफनो प्रवावपनी देखाई रहे कुछ इस सवेची जरलाय पारगर्न होदै प्रणिनाहजी विक्रम संबद सत्रसो सोर को समयमा धर्म प्रचार को लागी जुनागड मा जानु भयो जुणागर में जानु भायारा के समय सम्म त्यहा धर्मचर्चा गरनु भाया। हर जी व्याफ्ची को साथ में विशेष धर्मचर्चा होदाच्छा। तेशवची फेरी वापस जामन गर जानु भाया। फेरी त्यहाँ वाटा अगाडी बढ़नु हो दई। अहम्दा वादवाट अगाड़ी पूर्ण रूपले माया को कार्यला परित्या गरनु भायरा बिक्रम संबत 722 को समय मा प्राणिनाहजी दीब बंदर्ग पुगनु भायो जब प्राणिनाहजी दीब बंदर्ग पुगनु भायो माया को रोप को पूर्ण रूपली वहले पहचान गरनु भायो ततव वहले संकल्प गरनु भायो आवम जिवन मा स्त्रीफ धर्म प्रचार्क कार्रे मात्र गर्दशू सद्गुरु महराज ले देखाऊन भाय को मार्गम चलने चू स्वद्गूर महराज ले इस्तापना गरन भाय को धर्म सिद्धान तला अगाड़ी बढ़ाऊने चो माया को कार्री कदापी गरने चो इना प्रणिनाहजी महराज अवैशरी पूर्ण रूपले धर्म प्रचार को लागी देब बंदर्गवाट निकलिन भायो प्रणिनाहजी को सात्मा परम्धाम बटा अउन भाय को अमलावति को बास्ना जो फूलवाई को रूप मा पहला हुनंतियो सुन्दर्शाथ को सेवा धर्म को सेवा प्रणिनाहजी को सेवा गरने इच्छा पुरा नभाय को कारण ले गरदा वहले फोलवाय को देह त्याग गर्न भायर फेरी तेश को मरी को स्तरीर को रूप मा तेश को मरी को देह मा ओन भाय को थियो देब बंदर को वाट तेश को मरी पनी प्रणिनाहजी को साथ मा धर्म प्रचार रसुंदर साथ को शेवा को लागी उपस देत होन भायो त्याह वत प्राणिनापिजी अवा विवेत इस्थान मद्धार्म प्रचार गर्णु होदे, ठठान गर्मा आईपुग नो होदे चई जव प्रणिनाशी ठट्टा नगर आउनु भायो, दास मैना सम्म ठट्टा नगर मा बश्नु भायरा धेरे आत्माहर लाई जागरेद गराउनु भायो तिसवे़ प्रसंग भरुटा हमें अगार kita एक मइना समग को प्रसंग मा प्रणिजी कहाँ कसरी जानुब हायो कुन समय मा जानुब हायो तिएहाँ कुन-कुन आत्मा हर को जागनी कसरी भर्यो सव एने प्रसंग माती हमें स्रवन गर्नेशो तरह अईले मस्ताराम स्तुरुप मा यहां भुमिका को प्रस्तुद गरी राखे को शो तेसकारन ठटान अगर को प्रस्तुद गरी राखे को शो तेसकारन ठटान अगर को प्रस्तुद गरी राखे को शो तेसकारन ठटान अगर को प्रस्तुद गरी राखे को शो तेसकारन अल्दाश्य महराज को जागनी महमती प्रणिनाहजी द्वारा ठटानगर को भूमीक माने बायको हो जो योबिता को लेखक होनुँच ठटानगर मा प्रणिनाहजी धर्म प्रचार गरी रहन भाय को थियो लक्षुमन सेठ नामगरे को एक जना बहुत प्रकांड बिद्वान अनि धनात दे सेठ प्रणिनाहजी को चरण सरण माई पुग्णुभायो चार घडी सम्म चरचा सुन्नि बित्ति कई लक्षुमन सेठ जी को आत्मा जागरीत हुदस प्रणिनाहीं लक्षुमन सेठ जी भित्रने परम्भाम को 12,000 ब्रम्वपियाहरु मद्दे आशावायी को वाष्णालाई देख नुभायो लक्षुमन सेठ जी को वाष्णालाई जागरीत गराई दीनुभायो तार्तम मंत्र दिक्षा दीनुभायरा जब लक्ष्मन सेर्ची को जागनी भई सके परची प्राणिनाहसी ले वहाँ को नाम ने लाल्दासी नाम राखी दिन भायो बलुस्त्री प्राणिनाहसी प्यारी की स्वामी स्री लाल्दासी महराज्य की एसरी प्रणिनाहजी को धर्म प्रचार को क्रमा जब प्रणिनाहजी ठट्टान गर पुगन भायो लक्षुमन सेड़ जी आउन भायर प्रणिनाहजी द्वारा जागनी होदा छा र वहने लालदाशी को नाम बाट नामा करन होन भायो चिनीं छा रहा वहान नई यो बितक को लेखा होनांचा बितक को लेखा कलालदाशी महराज को जीवनी को संदर वमा वहां को जीवन दर्सन को विशैमा कुनेई पनी साहित्यकार हरले विस्त्रीत रुपमा खुला साता गरे को चाहिना तर वहां को जिवन दर्शन को विशय मा एती जानकारी चाके तवन्दा वहां को जन्मे इस्तान अथा बा मुल घार भने को पोर बंदर गमा हो बैपार को सिलसिला में वहां ठटान अगर मा हुनों क्यों रा प्राणिनाह जी महराज पनी धर्म प्रचार गर्न हुदै जब ठटान अगर पोगन भायो ठटान अगर मा प्राणिनाह जी रा लक्षमन सेट जी को मिलाब भायो लक्षमन सेट जी को जागनी भायो लक्समन सेर्ची यनिकी लालदाशी महराज जसको आफनो मूलगहर भने को पोर बंदरगमा हो राज पनी पोर बंदरगमा जोन कृष्ण प्लणामी मंदीर छा त्यो मंदीर लालदाशी महराज को आफनो मूलगहर हो तरव वहां को जन्म मीती को विश्य मां वहां को माता पिता को विश्य मां को नहीं पनी सहित्य कार हर ले अईले सम्माख खुलासा गरे को पाई दैना इस विश्य मां रईयां हवाट प्रणिनाहजी महराश त अगाडी वडनों हो दै फिरी मस्कत बंदर्ग, अभाशी बंदर्ग, नलिया हुदै, त्याहाँ वाट फेड़ी अगाड़ी वड़नु भायरा, बिक्रम संबत, सत्र सो, उनन्तेश को समयमा, सूरत को भुमिमा पुगनु भायो, सूरत मा सत्र महिना सम्म भशनु भायरा, बिविन्न प्रकार का धर्म संप्रदायम अबद्ध भयका, ज्यानी, विद्ध्वान, भक्त, बिविन्न प्रकार का अस्तीक आत्मा हरुलाई प्रणिनासी ले धर्म चर्चा को माध्यम बाट शास्त्र को वस्तविक रहस्यलाई, खुलाशा गर्नु हुदै, आत्मा जागरीत गराई रहनु भाय कुछ शूरत को भुमिमाने प्रणिनासी महराज ले, महमंगल पुरी धाम को इस्थापना गर्नु भयो, जो स्रिक्रिष्ण प्रणामी धर्म को मुख्य दोस्त्रों तिर्थिस्तान हो, महमंगल पुरी धाम को इस्थापना गर्नु भायरा, सत्र महिना सम्मत यहां जागनी लिला पुरा भई सके पैसे अब सुरत बाट प्रणिनास दिले अगाडी जागनी को लागी देल्ली मा मुगल सासक औरंग जे बाचाहां जो देल्ली को राज सिंहासन मा बशेरा धर्म को नाम मा अनीती पुर्वा धर्म को प्रचार गरी रहे को छारा हिंदु धर्म मा थी अत्याच अब मैले आपनों यात्रलाए दिल्ली तरफागाडी बढ़ायर औरंग जे बात सालाए सच्चा मुसल्मान को पैगाम संदेश दिनों साभने रहे इता तीर प्रणिनास दिल्ली तरफागाडी वढ़ने तैयारी मां हुनों थियो तेही समय मां उता लक्ष्मन सेठ जी लाल लशी महराज जसको ठटान गर्म प्रणिनास द्वारा जागनी भाय को थियो वहां को पनी निनान सो जहाज सवे पानी मां डुबी सके पची माया ले इस तो जड़का दियो खाली हाथ हुन भायो सब कुछ हाथ मां न रहे पची सूरत सहर मां पुगन भायो वहां को प्राण्त नौतन पुरी मां गर गुरु गादी को दर्शन गर्नी प्राण थियो तर स्रिराज जी को हुकम वहां सूरत सहर पुगन भायो प्रणिनास जी महराज को साथ मां मिलाब भायो अब यहां देखे अगाडी लाल्दास जी महराज पूर्ण रूपली प्राणिनास जी को जागनी को कार्यमा समलक न हुनाँच शूरत देखे अगाडी को यात्रामा भनींच प्राणिनास जी महराज काया को रूप मा हुनाँच वने लाल्दास जी महराज जाया को रूप म इत्ती नज़्दीक वाट प्रणिनाषी को सात्मा रहनों भायरा धर्म प्रचार कार्णे मा सात दिन भायो लाल्लाश्री महराज ले जती जती प्रणिनाषी धर्म प्रचार को यात्रामा अगाड़ी बढ़दे हुनों छा प्रणिनाषी को सात्मा जागरीत आत्मा हरू धर् प्राणिनाश्री शिद्धपूर, पालनपूर, गोकुल, मेड़ता, आग्रहा हुदै डिल्ली सहर्म प्रवेश करनु भायो। प्राणिनाश्री महराश्री दिल्ली मा ततकाली इन मुगल सासक औरंग जे बाद सालाई सच्चा धर्म को पैगाम दिने लक्षे लिनु भायरा त्यो तैयारी चली रहे को छा। बिक्रम संबत सत्रसो पैटीश को समय चल दे थियो। तेती घेर laws उकालaving किक्षै हरिद्वार तरफ को यात्रागरनां को लागी। प्राणिनाश्री फिर्चा मों जम्र वहतרי थिएत्वार में प्राणी निःगर都एं को खत्यों अठाय सब्रता एका विन्न भिन्न धर्म सम्रदाय मत्मटां तर्का बेक्तित्यति ठिह वहाँ उपस्तेद भाय का थिये चार महिना सम्म प्रणिनाह जी हरी द्वार मा रहनु भायरा धार्म चर्चा गर्न हुदा चा तेहिने नी प्रणिनाह जी को ग्यान प्रणिनाह जी को सक्ति को पहचान गर्न भायरा सबैले प्रणिनाह जी लाई 28 कलियोग को विजया विनन्द निश्कलंक बुद्ध उतार को सुरुप मा पहचान गरन भायरा विजया विनन्द जी को साखा को इस्तापन गरन हुदे प्रणिनाह जी त्यहां वाट अवा अगाडी वडन हुदे छा फेरी दिल्ली मा आउन भायो आउरेंग जी बात्साला संदेश दिने तैयारी चली रहे को छा तेशे क्रम मा फेरी प्रणिनाह जी बीश मा एक पटक डिल्ली वाट अनुप सहर तर्फ प्रस्तान गरन हुदे छा जब प्रणिनाह जी अनुप सहर पुग्ण भायो तियो समय मा बरशात को समय भाय को कारण ले करदा मुसल्धारे पानी ले भिजे को कारण ले करदा खेरी प्रणिनाह जी बिरामी पर नुप सहर तेथी खेरा प्रणिनाह जी को सात्मा केई सुंदर्सात हरु पनी उपस्तिते थी ये लाल्दाशी महाराज बनी सात्मा हुनुंच लाल्दाशी महाराज को धर्मपत्नी लालवाई अन्यपनी के सुन्दर्शाथ हरू त्यहां उपस्तीते थीए जव अनुष सहर को भुविमा प्रणिनाशी को सस्त एक दमें खराप अवस्ता देखा परना ठालियो लाल्वाई अन्यपनी सुन्दर्शाथ हरू बहुत विरहा गरना ठालदाशन। जिले विचार गरनु भायो अईले मेरो सरीर सुटने समय भाय को छाइना किन भने जागनी को धेरी कार रहरू अज़े अधूरो चा अज़े बांकी छा तो सुन्दर्शाथ हरू लाई सांतोना दिन हुदै प्राणिनाह जिले भन्नु भायो हे सुन्दर्शाथ जी अईले तिमी हरू ले रूने बिरहा गरने कुने ज़रूरत छाइना किन भने मेरो अईले शरीर सुटने समय भाय को छाइना सदगुरू को आग्या द्वारा जागनी को कार रह बहुत बांकी नहीं छा किन भने सदगुरू महराज ले भिशेश करी साकुंडल रसकुमार आतमा जगावनो को लागी इंद्रावति आतमा महमत्दी प्राणिनाह जिलाए भिशेश तरूपले समझावनों भाय को छा अईले सम्म साकुंडल चकुमार आत्मा जागरीद भाय को चैना अरुपनी धरी कार्य हरुआ की सा तेस कारण प्रणिनाः चिले सुंदर्शाथ हरुला इस सवै बचन मन्नों हो दै अईले मेरो सरीर शुटने समय भाय को चैना तेस कारण ती महरले रूनों बिरह गर्नों कु जब मेरो परमधाम जाने समय आउदा चा केई समय अगाडी देखिने मा संकेत गरने चू मा बिरह बाणी को मा ध्यम बाटा संकेत गरने चू ते तिखेर सवै जनाले होश पुर्यावनों तर अईले मेरो सरीर शुटने समय भाय को चैना एस तो प्रकार ले अनव सहर को भू जब मेरो धाम जाने समय आउदा केई समय पाइला देकिने मा संकेत गरने चू बिरह बाणी को मा ध्यम बाटा भनेरा फेरी त्याहा नेरी सनंद बाणी को अवत्रण होदा चा जहां कुरान को हकीकत का कुराहरू मारफत का कुराहरू खुलासा भायो इस सनंद वानी को मा ध्यम बाटा पुनह प्राणिनाह जी महराज आफना विशेश विशेश सुंदर्शाथर को सक्रियतामा देल्ली आउन भायरा आउरंग जे बात्साहलाई सच्चा धर्म को संदेश दिनो होदा चा विशेश करी बार जना ब्रह्मा आत्मा हरू प्राणिनाह जी देल्ली बाटा अगाड़ी वड़नो हदे आमेर सांगानेर होदे उदयेपूर को भूमिमा पुगनो भायो जहां जहां पनी प्राणिनाह जी जानो हुं छा तार्तम ज्यान को मैध्यम बाटा बेद कतेव को खुलास अगर नो हदे आत्मा हरू को जानो है कुछ उदयेपूर को भूमिमा पनी प्राणिनाह जी धरे आत्मा हरूलाई जगावनो भायो तेश्वची फेरी अगाड़ी वड़नो हैरा मंदसोर फेरी त्यहां वाट आवरंग बाद बुडानपूर आकोट बेश्मा बेवेतिस्तान हरू हो देई बिक्रम संबत 738 को समय मा प्राणिनाह जी राम नगर मा पुगनु भायो देल्ली मा अवरंग जे बादसा भित्रने प्राणिनाह जीले सकुमार वाश्नलाई पहचान गरनु भायो अब त्यहां देखी अगाड़ी को यात्रा मा अन्या आत्मा हरू को जागनी पनी विशेश्त रुक मा छ प्राणिनाह जीले दुई वर्ष सम्म धर्म को प्रचार गरनु भायो देवकरण भाय को माध्यम बाट बुंदेल खंड का राजा छत्र साल जी को विशेमा प्राणिनाह जीलाई के जानकारी हरू मिल्दाश हिंदु धर्म रक्षा को लागी निरं तर छत्र साल जी पनी मुगल सासकरू को सात्मा युद्ध गरी रहे को तारा उनिपनी असकता भायर एक योग्य घुरू को प्रतिक्ष्या मा लगबाग बार वर्ष दिकी प्रतिक्षा रत रहे को कुरा जब देवकरण भाय को माध्यम बाट प्राणिनाह जीले चत्र साल जी को पास मा संदेश पठाऊनु भायो जब चत्र साल जी महराज के प्राणिनाह जी को विशय मा खवर पाऊनु भायो प्राणिनाह जीलाई बुंदेल खंड पन्नाकु भुमिमा स्वागत गर्नकु लागी चत्र साल जी स्वयमले अमंत्रन पठाऊनु होदाचा निमंत्रन पठाऊनु अब त्याहां बाट अगाड़ी वड़नों हो दै फेरी विवेत इस्थान बाट हो नों हो दै विक्राम संबत सत्रसो चालीश को समय मा पन्ना को भुविमा महमती प्राणिनाजी को पधार पन हो दा चा बुलू स्री प्राणिनाथ प्यारे की जब महमती प्राणिनाजी को प्राणिनाजी को भुविमा पधार पन हो दा चा जब प्राणिनाजी को प्राणिनाजी को पधार पन हो दा चा जब प्राणिनाजी को भुविमा प्राणिनाजी को पधार पन हो प्राणिनाजी ले वित्रे वाट इस्तो खाल के उटा भाव जा गरीद भार हैओ। अब यहीं इस्थान माने जागनी को जंड़ा फारावने चा है। योटा तिर्थ इस्थान को इस्थापना गरनो छा रव अगाड़ी जागनी को जतिपनी कार्य होदा छा यही इस्थान बट जागनी को कार्य गरदा छो इस तुखाल को भाव जागरीद गरनो भायरा पन्ना जी को भुमी माने प्राणी नाह जी ले जागनी को जंडा खाट में सुन्दर साथ को जमात लई डेरा बशावनु भायरा के विशेश-विशेश सुन्दर साथ हर लई लिनु भायरा अप्राणिनाह जी मौव तर्फ प्रस्तान गर्नु दाछा ज़िए किन भने तेस समय माँ चत्रशाल जी मौव मा हुनन थियो शेर अफगन को साथ मा युद्ध को तैयारी चली रहे को कारण ले गरदा प्रणिनास जी लाई स्वागत गरणर प्रणिनास जी को दर्शन गरणा को लागी चत्रशाल जी स्वय मौव बाट पन्ना जी आऊन असमर्थ होन थियो चत्रशाल जी प्रणिनास जी लाई ने मौव मा आगमन को लागी निमंत्रन गरण भायो बिशेश बिशेश संदर साथ हर लाई साथ मा लिन भायरा प्राणिनाह जी महराज मौ प्रस्तान गरना होदाचा मौ मा छत्रसाल जी महराज को साथ मा मिलाप होदाचा छत्रसाल जी महराज लाई असिरवात दिन भायो छत्रसाल जी युद्ध को लागी जान भायो बिजय प्राप्त गरर ना उनु होदा छा फेरी तार्तम ज्यान को मध्यम बाट चत्रसाल जी को आत्मा जागरेद कराई दिन भायो परमधाम को बारहज्जार आत्मा हरु मद्दे साकुंडल सखी को बास्ता ना चत्रसाल जी महराज वित्र प्राणिनाह जी लेपाऊन भायो चत्रसाल जी को जागनी पची प्राणिनाह जी पुनाह मौवाट पन्नाजी वापस आऊन भायो के समय पची चत्रसाल जी महराज बनी मौवाट पन्नाजी आऊन भायो पन्ना जी मा चोपड़ा को हविली जो चत्रसाल जी महराज को हविली दर्वार थियो उता प्रणिनाख जी महराज द्वारा चत्रसाल जी को मौमा जागनी भाय भने एता बाईजू महराणी जी द्वारा चत्रसाल जी महराज को मजली रानी जो पन्ना जी मा चोपड़ा को हविली मा होनों थियो वहां को जागनी बाईजु महराणी द्वारा भाई सके को थियो चात्र साल जी महराच चोपड़ा को हविली मा उनुभायो आपनु धाम्धनी स्वरुव सद्गुरु स्वरुपला आपनु घर मा पद्रावनी गरने सारा तैयारी हरुगर्नु भायरा अम्राई घाट बाटाव प्राणिनाः चिस शहीट बाईजु महराने सहीट सारा सुन्दर साथ हरुलाई चत्रशालची महराज ले आपनो चोपडा को हविली मा पद्रावनु भायो पूरण ब्रह्म ब्रह्मसे न्यारे आनंद अखंड अपार आरती द्वारा सन्मान गरनु हुदश अब प्राणिनाः ची महराज ले पहलाने पन्नाः ची को भूमी बाटाने अब जागने को कार्ये गरने योटा भाव प्रकट गरनु भाय को थियो त्यो विचार शत्रशाल ची संग बेक्त गरनु भायो चत्रशाल ची महराज को विशेश शक्रियतामा महमती प्राणिनाः ची स्वयमले पन्नाजी को भूमी माने एक महां तिर्थिस्थान को इस्थापना गरन भायो जो श्रीपाज बद्नोती पुरी धाम को नाम मा प्रशिद्ध चा बलो श्री प्राणिना थे प्यारे के बरतमान हमी पन्नाजी मा जब दर्शन गरना जादो चो ब्रह्म च वुतरा को नाम बाट जुन एरियाला ची निंच जानींच जहां गुमर जी बंगलाजी मंदिर इस्थापना चो तिहीं इस्थान स्रीपाज बद्नोती पुरी धाम को नाम मा प्राणिना ची ले तिर्थि चालिस देखी सत्र से एकाउन सम्म एकार वर्ष सम्म प्रणिनाजी महराज पन्नाजी को भुमी पद्वावति पुरी धाम मा बिराजमान होन भायरा धार्म को चर्चा जागनी को कार्य गर्न होदा च्छा बेद कतेव का खुलाशा गर्नो अनि रज्जी महराज को आवेश शक्ति द्वारा महमती प्रणिनाजी को स्त्रिमोख द्वारा नहीं बाणि का चौपाय हरु प्रश्पुटीत भाई रहेकाचन जब प्रणिनाजी जामनगर को भुमी मा हुनंक्यो बेक्राम संबल सत्रसो पंद्र को समयमा हपसा बंदि ग्रिहमा बाणि अवतरन जहां रास, प्रकास, सट रीतू अनि कलस गरंथ को सुरुवात को चौपै अवतरन प्राई हो। कुलाशा खिलवत परिक्रमा सागर सिंगार सिंधी मार्फत सागर जस्ता ग्रंत हरो पन्नाजी को भुमी मा नहीं महमती प्राणिनाजी द्वारा अवतरन भाय को हो रक्यामत नाम ग्रंथ जब प्राणिनाजी पन्नाजी को भुमी मा जागनी गर्न होदाने बीज मा एक बर्स सम्मा चित्रकूड मा विराजमान होन भायो चित्रकूट को भुमिमा क्यामत नाम ग्रंथ को अवतरन भयो एशरी महमती प्राणिनाहजी को स्त्रिमख द्वारा नै रास ग्रंथ देखिलियर क्यामत नाम ग्रंथ सम्म का चौद ग्रंथ बाणिहरो जो 18,784 चौपायमा आवत्ध चन ईवाणिहर को अवतरन पुरा होद चौद चौद पन्नाहजी को भुमिमा प्राणिनाहजी को जागनिला चल्दई चल्दई समय अगाडि बेतित भई रहेको चौद परम्धाम का ब्रह्मा आत्मा हरो जागनी लिलाको आनंदमा मदवस्तसन किन भने प्राणिनाह जिले यो जागनी को रास को आनंद को भी शैमा बाणिमा कती भाव भरी सब्द वाट कती महत्तो दर्शावनु भाय को छा यो जागनी रास को समय भने को इती महान समय हो प्राणिनाह जिले बाणी मा बतावनु भायो अब जाग देखो सुख जागनी ए सुख सुहाग इन जोग तीन लिला चौंती घर की इन चारों को यामे भोग यो जागनी रास को समय हो जोग जागनी रास मा तीन लिला यानिकी ब्रज़ को लिला रास को लिला जागनी को ब्रज़ को लिला अनि चौंती घर की यानिकी चौंतो परम्हाम को लिला नहीं यो जागनी को रास महमती प्राणिनाह जी को समय हो तेश्मा अपनी विशेश करी पन्नाजी मा एक हार बर्ष सम्म जागनी राष लिला प्रणिनाशी महराजले रजनु भयो जुन लिला में इत्ती अनंदशा जहां परंधाम का वाणी हरू अवतरन भैर है काचन शुन्दर साथ हरू अष्ट प्रहर जोंस्चत घडिने बाणी को अध्यन गर्नो वाणी को चिंतन गर्नो बाणी गायन गर्नो महमती प्राणिनाशी द्वारा बाणी को श्रवन परंधाम को वर्नन को श्रवन गर्नो प्राणिनाशी को सेवा भाव मा तत्परशन एक्ति अनन्दमय बाता वरण मा पध्न्वाति पुरि धाम को लिला चली रहेगो चा आत्माहर को जागने निरंतर भई रहे गो चा इस्तोः हाल को जागने रास को अनन्द चल्दए चल्दए समय वेतीद भई रहे को थियो समय वितीद हुदें हुदें बिक्रम संबत सत्र सो पचास को समय लगबक उपस्दीत भायो लगबक चौदा ग्रंथ बाणी हरु अवतरन भैशके काचन साखुंडल सकुमार आत्मा जागनी भैशके कुछ अन्य विशेश-विशेश कार्य हरु जतिफनी सद्गुर महराज ले इंद्रावती आत्मालाई जिम्मा दिन भैएको ती सारा जागनी का कार्य हरु पुराव हयो अव इंद्रावती वाष्ना महमती प्राणिना जिले विचार गर्न भैए मेरो मा ध्यम्मात जतिफनी जागनी को कार्य हुन थियो अव यो सवी कार्य हरु भैशा के कुछ अव इंद्रावती आत्मा धाम दनी श्रीडाज जी महराज संग अर्जी गर्न होदाचा बिंती गर्न होदाचा पुकार गर्न होदाचा हे धनी आवत्यु परंगाम में जागरित गरावनोस परंगाम को सुरुप में उठावनोस नूरी शुरुप को दर्सन गरावनोस विशेश करी शिंदी बाणी जाओद ग्रंत में सवेवन्न अंतीम में आवत्रन भायको विक्रम संबत सत्रसो अर्तालिश को समय में आवत्रन भायको बाणी शिंदी बाणी हो जहाँ विरह का जगडा हरुचन इसक का जगडा हरुचन स्रिडाज जी महराज को साथ मा इसक को माध्यम बाट प्रेम को माध्यम बाट जगडा गर भायको कि हे राज जी महराज ता पैले सब कुछ गराऊन भायो ग्यान को मैं ध्यम बाता, समझ को मैं ध्यम बाता परम धाम को सबीछ चीज को जानकारी पर नी गराऊनों है तरह आवा तू नूरी श्वरूप में जागरेद गराऊन हो अव यो पंच भावतिक शरीउ लाई सांत अगराई दिन हो धाम दनी स्रिडाज जी महराज को साथ मा इस्तरी जब उम्हाले अर्जी गरना ठालनों भायो स्रिडाज जी महराज ले इंद्रावती आत्मा को अर्जी लाईश्वेकारनों भायरा अब लगबक इंद्रावती आत्मा को शरीर एनिकी प्राणिनाह जी को शरीर सांत होने समय भाई रहे को छा वहां को धाम गमन होने समय आउदे छा प्राणिनाह जीले विचार गरनु भायो अब मेरो अंतर हिदय में त्यो परम्धाम को इशक को खुश्वो इशक को शुगंदा परम्धाम को आनंद अनु होती हुन लागी रहे को छा स्रिडाज जी महराज को आवेश सक्ति बाट बाणी मा योकुरा जाहर भाय को छा अर्श की एक कंकडी उडायवे देवे चौदे तवक परम्धाम के उटा बालो अको कणले चौदलोक ब्रम्हान डला उडाओन सक्ष मिटाओन सक्ष अस्तित्व हेन बनाओन सक्ष वने जब अंतर हिदय मा परम्धाम को प्रेम जागरेद भाई सके पैसी यो सरीर मा कसरी रहन सक्ष सात्मा तेश कारण अव यो सरीर सांत हुने समय आय को साथ अब प्राणिनाह जी ले विचार गरन भायो मैं ले पैलाने सुन्दर साथ हरला संकेत गरी सके को चुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचुचु मैं पहला देखिने मा संकेद गरने चुभने रहा शोई अनुसार अव विक्रम संबत सत्र सो पचास को समय देखिने प्राणिनाह ची ले बिरह वानी को मा ध्यम बाट शुंदर्शाथ और लाई संकेद गरना थालन भायो कि हे शुंदर्शाथ जी अब मेरो परंभाम जाने सम तुम हुजो सवे हुशियार एक खिन की बिलम ना कीजियो जाए घरों करे करार शैया हे सुंदर्शाथ जी हे सकी हरो अब हम धाम चलत है अब मेरो परंधाम जाने समय आए कुछ अब मा परंधाम तरफ प्रस्तान गर देखो तुम हुजो सवे हुशियार तिम हरो सवे जना हुशियार हो, साबधान हो, एक खिन की बिलंब ना कीजियो, जजसलाई अब यो खेल हिरने इच्छा पुरा भई सके कुछा, परम्धाम आपनो निज सुरुप मा जागरीत हुने इच्छा भाव छा, एक खिन की बिलंब ना कीजियो, एक छेन को पनी समय देरी नगर, ढिलो जाए घरो करे करार अवपरम्धाम मा गायरा अफनो मुल घर्मने परम्धाम को आनन्द को हमिले अनुवहूती गरनो छा, परम्धाम जान जान चाहने अत्माहरूले अफनो सुर्थ अलाय उप्शना चित्त वरिति यलाये परम्धाम तर्फकेंद्रीत Гरावनो को लागी, विरह वाणी कुमा ध्यम बाट प्राणिनाह ची शंकेत गर दे होनांचा, फेर यार को प्रकरण मा भन्नोंच प्राणिनाह चलो चलो रे साथ जी, अपना जाईये धाम, मोल वतन धनिये बताया, जित ब्रह्म स्रिष्टी स्यामा जी स्याम, शंकेत गर दे होना जाईये धाम, मोल वतन धनिये बताया, धाम धनी स्याम, मोल वतन धनिये बताया, धाम धनिये स्याम, लक्षि दिन भाय को चाईये जुन परम्धाम मा जीत ब्रह्म स्रिष्टी स्याम जी स्याम बारह हज्जार ब्रह्मा अत्महर को परात्म स्याम जी महरानी स्याम अक्षिराती धाम धनिये जो परम्धाम मुल मिलाव मा बिराजमान हो नंच आफनो शुर्टा लाइए आफनो चिंतन लए तिस परमधा मुल मिलावा तरफ केंद्रीद गर, यू सारा संसार भने कु मिथ्या हो, जुठा हो, नसुर हो, यू संसार कु विज्मा एदी सत्ती चीज के इसा भने, स्रिराज जी महराज को नाम सत्ते चा, स्रिराज जी महराज को आत्म सुरूव सत्ते चा, तिस कारण प्राणिनाची महराज वन्नोहंचा हे आत्मा हो चाओदे लोक में जुठा विश्तरियो तामें साचे के एक तुम्मा नाचते खेलते हसते चलिये आनंद में बुलाईया खसम सारा चाओदलोक ब्रह्मांड यो जुठा को विश्तार हो धार्म सास्त्रलिपनी भनिये को छा ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या एदी सत्य चीज केशवने परव्रम्ह परमात्म सुरुप सत्य हो नंचे परमात्म अलवा यो जगत यो संसार होने को मिथ्या हो प्रणिनासी बन्नोंच चाओदे लोक में जुठा विश्तरियो चाओदलोक ब्रह्मांडमा जता हेरियो त्यता असत जुठा को विश्तार चा तामें साचे किये एक तुम्म यहां एदी योटा सत्य चीज चा वने आ परमधाम हो तेश कारण अब आत्माले आफ नो त्यो दिव्य परमधाम तरफ आफ नो यात्रालाइप्रस्तान गरनोच आगाड़ी बढ़ाओनोच ता परमधाम तरफ जादा किरी कसरी जानेता बंदा संसारम पनी विचार गरनोश आफ नो नजदिक को सन्मंदी वेक्ति- श्रिदाजी महराज को सात्म मिलना को लागी परम्धा मुल मिलावा तर्फ जाद की कसरी जाने प्रणिनाख चिले हन्वायो नाचते खेलते हसते चली नाचते खेल दया नाश्ते रिदय मां उमंग भर्दय जानु परदचा किन अनंद में वुलाया खसम क्यों आनंद में परंधाम अक्षराति धाम्धनी आपनों अंगना स्रुप आपनों आत्मा हर्लाई बुलाई रहनु भाये को चाँ धाम्धनी श्रिदाज जी महराज वे बुलाई रहनु भाये को चाँ वने हमी कती खुशी भर जानु परदचा तरहेदे मा प्रेम भरेरा हर्षद को साथ मा उलाश को साथ reclaim प्रसनाता को साथ मा धामदनी स्रिडाजी महराज संग मिलना को लागी, निज दुरुप्न जागरीध होना को लागी, अब तैयार हो प्रणिनाजी महराजworksरी बिरहवाणि को मैं ध्यम्बाट सुन्दर साथ अर लाई संकेत गरी रहन भाय को छा अनी प्रणिनाह चीले योपनी भन्न भायो जजसलाई खेल हेरने इच्छाचा अजय पनी उनी हरो खेल हेर रवस्न सकता छो जसलाई जाने इच्छाचाऊ नियरो शरीलाई सांत गरार परम्धाम जाना सकता छो तरह योटा कुरा जरूर प्राणिनाह चीले भन्दीन भायो जवसम्म मप्रतक्षे रोप में छो कसे को गून अवगून मैं लिए सवय माफ गरी दिये को छो मेरो समय काल सम्म माफी को दर्वाजा खुला छा तरह जव माँ गई सके पसी माफी को दर्वाजा बंद होने छे सबेले आफनो आफनो कर्म अनुसार आफनो आफनो कर्म को भोग गर्नो परने छा कसे ले कसे लाई को नई प्रकार को ना ता माफी दिन सकत छा न तकसे को लागी कोई होने से प्रणिना शिले वाणी को मैध्यम बाटने योकुरापनी जाहिर गरे दिन भायो ताव कोई नहीं किसी के संगा दुख्ष सुख्ष लेवे अपना अंग कोई कसे को साथ मा होने से न चाए दुख्ष हो चाए सुख्ष हो स्वयमले भोगनू परने छा तार मेरो साथ मजू परमधाम जाना चाहन चन्वने स्रिडाद जी को हुकुम द्वारा सबई को गून अवगून लाए माफ गरी दियेको चा माफी को दरवाजा एले खुल्ला छा इसरी सवय चीज हरू परने ना ची बाणी को माध्यम बाट जाहेर गरदै होनों चा बाणी मात धेरी विरहका प्रकरन हरू को माध्यम बाट धेरी भाव हरू बाट परने ना चीले जमजावन भायको चा इस सवे विश्त्रित भाव हरु हमे बाणी को एक एक चौपाई चौपाई हर को अध्यन गरदै चिंतन गरदै इस चीज हर लाई भुज़न सकत सो तरमा एले प्राणिनास जीले संकेत गर्न भाय को के संकेती सारामस चीज हरु यहां प्रस्तुत गरी रहे को शौपाई जब ये सरी प्राणिनास जीले विरह भाणी को मैं ध्यम बाट परमधाम जाने तैयारी को संकेत गर्न भायो बाई जो परमधाम को अमलावती को बासना ज शरी मैंले पहलापनी बने फुलवाय को रुक्माओनोबाई को थियो फुलवाइले आफ्टीनयागारन भाय तेज कुवारी को रुक्माओन भायो सदगुरु महराज वित्र को श्यामाजी सक्ति जो प्राणिनाजी महराज वित्र विद्यमान होन भाय को थियो प्राणिनाजी महराज ले फेरित्यों श्यामाजी महराणी को सक्ति लाए अमलावती वित्र विद्यमान गराई दियोन भायो तेस कारण श्यामजी स्वरुपा को रूपमा बाईज्यों महारणी लाइचे नेंच जागनी को ब्रह्म्हांडमा स्वद्गुरु महाराज श्यामजी स्वरुप को रूपमा उन भाईगो थियो Okeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeateakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeakeake निज मूलपती स्त्री महराज सुनाम तेज कुवरी श्यामा जुगल को पलपल करूँ प्रणाम प्राणिनाजी को हुनांचा स्त्री प्राणिनाथ निज मूलपती श्री प्राणिनाः शी नेज मूल पति आने की नेज परमधाम को आत्मा को मालीक आत्मा को दुलहा होना श्री महराज सुनाम जसलाई यो धर्तिम महराज नाम मट चिनें श्री तेज कुमरी आनि जो तेज कुमरी होना श्री श्यामजी महराणी को सक्ति जस्वित्र बिद्द मांँ छो ते सिर बाईजु महराणी जो राजिर श्यामा जीको सक्ति जस्काव बिध्ये मांँ छो जुन जुगल Ne adult दभाणीली स्ति वाईज्य महरांी केigue qa वाईज्य महरानी को गुगाने को सार भने को ने स्टैवा हो वहले श्यवा को लाघि नएं, फोलवाई को द्यात्याग गर्न भायरा तेजक मरी को देहम आउनों है वहले पुरा जीवन धर्म को सेवा प्रणिना, जीको सेवा सुन्दरसात को सेवा जागने को सेवा मा अफनों जीवन समरपन गर्न भाय। बेक्रम संबत सत्रव सो पचास को समय चली रहे को छा महमती प्राणिनाह जी ले जव बिरह वाणी को माध्यम बाट अब परम्धाम तर्फ प्रस्तान गरने संकेत हरु गरी रहनु भाये को छा श्यामा सरूपा बाईजु महराणी ले अब के बुझन भायत भन्दा प्राणिनाह जी महराच आफनु पंच भावतीक शरीरलाई सांत गरावनु भायर परम्धाम जादे हुनोंचा वहाले संकेत गरी रहनु भायको छा बने अब वहां कुंचा ही परम्धाम जानोंचा देव्य परम्धाम जो हद्द पार विहद्द है विहद्द पार अक्षर अक्षर पार वतन है जागे इन घर वनेर जुन परम्धाम मुल मिलावा को कुर्याहमी गर्दशों बाणी ले जुन परम्धाम मुल मिलावा को लक्षे दिये कुछ त्यों परम्धाम मा परात्म सु प्राणिमा भन्नुभायो पाउडशी भेले जागशी भेले तेशुभाय प्राणिनाह जी अईलेनी शरीर लाई बिस्त्राम गरेर परम्धाम जादे हुनंच वने सबेया आत्मा हरले संसार मा छोड़ेर खेल मा छोड़ेर परम्धाम मत वहां फर्किर जानु हुन्न तेश्वई वहां ली जानु हुने परम्धाम मुल्मिलाव भने को कुन होता वंदा सुन्दर्सात को हिदय रुपी परम्धाम कि नभने देवचंद्रजी महराज लाई 40 वर्ष को मेरमा दर्शन दिने हुने वाला सरूप लेपनी तुम्हारे अंदर आकार में आय के वेटे हम्मा देवचंद्रजी को हिदय लाई ने परमधाम बनायरा बिराजमान होनु भायो शद्रगुरो स्री देवचंद्रजी महराज 712 को समय मा धाम जानु भायो तकुझे धाम जानु भायो इंद्रावती आत्मा को हिदय रुपी धाम मा बिराजमान होनु भायो प्रविश्य प्राप्तम प्रिय प्राण नाथम प्री और सिस्ट महराज ठाकुर कुरहिदय लाईने परम्धाम बनाऊन भायरा प्रवेश गरन भायो भने आव महमती प्राणिना जे सोरोब यो पंच भौतिक सरीलाई सांत गरर परम्धाम जादे हनोंच प्राणिना जे सोरोब यो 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 प् कुलागी सुक स्येज्जा तयार गर नुपर द श हुग हले विचार गर नुभयो आईने सम्म मैदी धनीको सेवा शुंद्रशात को सेवा सशरीर रूप मा रहे रह गरें वने अव समय इस तो आयको चया यू सरीर लाए बिश्त्राम गरें अवसुंद्रसात को हिदयमानै धन जाव प्राणिनाशी ले विरह वानी को माध्यम बट संकेत गर रथाल नुभायो। जाव प्राणिनाशी ले विरह वानी को माध्यम बट संकेत गर रहन भायो। जाव प्राणिनाशी ले विरह वानी को माध्यम बट संकेत गर रहन भायो। कतीजना सुंदर साथ हरू त्यो घडी त्यो फल को प्रतिक्षा गरी रहे का छन। जन घडी जुन पलमा प्राणिनाशी ले आफनो सरीर ले सांत गरी दिन होंचा। तेतीनी खेर आफुपनी सरीर ले छोडेरा प्राणिनाशी को सात्मा आफनो सुर्तालाई मिलाई दिने। समय वेतीध हुदैगायो बिक्रम संबत सत्रसो एकाउन स्रावन क्रिष्णा तीज तीथी को दीन आयो। तेज तीथी को दीन प्रात कालीन समय देखिने महमत्ती प्राणिनाशी ले मौन धारन गर्न भायो। जब प्राणिनाशी ले तीज तीथी को प्रात कालीन समय देखिने मौन धारन गर्न भायो। अब सुन्दर साथ तेथा पाए। अब प्राणिनाशी को धाम गवन हुने समय आई सके को छा। कि जब समय में चत्र साल जी महराज मौन जानवाय को थी हो। किन भने्च चत्र साल जी एक देख को शासक भाय को कारण ले गर्दा करी। आफना राज्य को सुरक्षाद देश को सुरक्षा को लागी पनी लागनू पर देथियो रहा प्राणिनाह 이제 को सेवा सुंदर आख को शेवाम पनी उपस्तीद हुद आथि तर जुन समय मा प्राणिनाश दिले मों धारन गर्न भायो चत्र साल जी महराज दितिखर मौव मा हुनन त्यो चत्र साल जी महराज को पास्वा संदेश पठाईयो प्राणिनाश जी को इस्तितिको विशय मा उता वाट चत्र साल जी महराज चाफनों गोडा भोले भईया माती सवार होनों हुदै मौवाट पन्नाजी पद्वावती पुरी धाम जहां नेरी प्राणिनाजी धाम जनी सुरू बिराजमान होनंच त्यहां तर्फ अगाडी बढ़न थालनों भायो बरसाथ को समय अविरल बरसाथ को कारण ले करदा खेरी मौवाट पन्नाजी तरफ आउदेगर होदा बेश मा जुन केन नदी चा त्यों केन नदी मा बहुत ज्यादा पानी बढ़ी रहे को त्यों बाड आई रहे को त्यों भोले भाईया घोडा त्यों बाड लाई त्यों नदी लाई पार गरर अगाडी बढ़न असमर्थ भाय चात्रशाल जी महराज ले विचार गरन भायो मेरो धामधनी शरूप प्राणिनाहसी को इस तो खाल को अवस्थाम पनी तिमिले मलाई शाथ दियना भने और कुन समय मा साथ दिन चो आज सम्मत तिमिले मलाई हर दम हर घड़ी मेरा हरेक लक्ष रूमा साथ दिये को शो आज यो समय मा जरूर मलाई साथ दिन पर चा प्राणिनाहसी को शरूप को ध्यान गरना हो दै भले भाया घड़ाला लाई चात्रशाल जी महराज ले नदी भित्र प्रवेश करावन भाय और सहस्ता को साथ मा नदी पार गरन भायरा चत्रौन जी महराज फिर इतने हमट अगारी बढ़न हो अंच। पन्डाजी, बंगलाजी को दरवार जहाँ धामधनी सुरूप प्रणिनाजी बिराजमान होना हुनाँच संध्याको समय मा 7-साल जी महराज बंगलाजी को दरवार मा धामधनी को चरन स्तरड मा उपस्तीत होनु भायो सामने मा आई पुग नुभाये रहा प्रणिनाहस जी शुर्व लाई प्रणाम गरनुभायो सदैत छत्र साल जी महराज आऊनुभाये रहा प्रनीनाः जी ले प्रनाम को जवाब प्रनाम भने रफ हर काऊन हों थ्यो तार आज प्रनीनाः जी प्रात कालीन समय देकिने मौनध धारन गरी रहोन भाए को छा प्रनाः झाल जी महरास ले तीति खेरा अंतर हेदelfातने इस तोखाल को प्राइस सेत हुदा थ्यो खाल को दर्ध पैदा होदा चा, मेरो धामदनी स्रुब प्रणिनााजी को आज युझे स्थिति होदा खिरीपनी, वहां को शेवामामा उपस्तित होना सकीना, वहां को बचनलाज मैं ले स्रभन गरना सकीना, मेरो प्रणाम को जवाफ वहाले आजा दी रहन भाय को छाई ना भने अब वहाले आफनो शरीर लाई सांत गरावन भन्दा पैलाने मों मेरो शरीर लाई छोड़ी दें छो अब धाम दनी शरुप को विना मैले यो संसारवा मासनो को कुने आउचित्य नहीं छाई न चत्रशाल जी महराज लाई बिजे को असिरबात सरूप महमत दी प्रणेनाज जी ले तलवार भेड दिन भाय को तियो तेहीं तलवार चत्रशाल जी महराज हर दम आफनो सात मा राखने गरन अंतियो आज चत्रशाल जी महराज ले विचार गरन भायो धाम दनी को त्यू इस्तिति लाई हेरनु भंदा पैलाने मैले आफनो सरीर लाई सांत गरिदीनु परचा आफनो सरीर लाई त्यागिदीनु परचा यू विचार गरनु भायरा चत्रसाल जी महराज ले तल्वार पक्ड़िन भायरा म्यान बट तल्वार निकालनु भायो अनि आफनो गलाम तल्वार प्रहार गरना तैयार होनु भायो तेती खेर प्राणिना जी महराज बशिवूत हुन भायरा चत्रसाल जी को हाथ पक्ड़ीनों हुदै आफनों मौन भरतलाय तोड़नों हुदै भन्नुचे चत्रसाल जी तिमें के गरदेशों तिम्रों आईले शरीर छोड़ने समय भाय को चैना परम्धाम जाने समय भाय को चैना धाम दनी शरूप को हुकुम द्वारा निजानन्द चार्य सद्गुरु महराज को आग्या द्वारा मैले मेरों माध्यम बाट यो शरीर बाट जती जागनी को कार्य गर्नों थियो ती सव आवा मेरू पसाड़ी जागनी को कार्य तीमेले समालनू सुन्दर साथ को देखवाल सुन्दर साथ को रक्षा इस सारा कार्य हरू महमती प्राणिनाह जिले छत्र साल जी लाई सोपीन भायो आवा छत्र साल जी महराज नत धाम धनी को भियोग लाई सहन गरेर संसार मा बसन सकने हिम्मत मा होनुँच नत धनी को बचन लाई उलंगन गरेर आफनो इच्छा अनुशार सरीर लाई त्याग नने सकन होनुच तरपनी धनी को बचन लाई कदर गरनू परेओ चत्र साल जी महराज ले जागनी को कारेला संभाल न को लागी प्राणिनाश शिको तीओ विरह दरध लाई पनी सहन गरेरा बसन मजबूर होनुँच तीखर प्राणिनाश जी ले चारे तिर सुन्दर साह जी को इस्थिति देखनुपायो सारा सुन्दर साथरो रोई रहे काचन, विरह गरी रहे काचन, कोई जमेन मा लड़ी रहे काचन सुन्दर साथर को इस्तितिको विशायमा प्राणिनासी ले सोतनु भायो प्राणिनासी को तेस दर्द तेस विरहमा जब प्रणिनाह जी को जागनी यात्रा में जब प्रणिनाह जी सिद्ध पूर्पुगन वाये को थी हो भागवान रेवा दास जी लाई चार सब्द सुनायर प्रणिनाह जी अगाड़ी वढ़नु भाये को तेहीं चार सब्द केशब दास जी लाई जसको पहला नाम केशब भट्ट जी थियो केशब भट्त जिले चार सब्द सुने रप्रनिनाह ister को दर्शन गरना कुलागी देल्ली मा आये पुवन भईयो ऐसब भट्ध जी लाईंने प्रनिनाह 70 प्रह्णी को चार्चा सुने रवहाँ को पनी आत्माँ जागरीत भईयो पूर्ण रुपली प्राणिनाहजी को जागनी सेवा मा अपनो जिवन समर्पीत गरनों भायो के सब भट्र जी लाई नहीं प्राणिनाहजी लेके सब्दास नाम राखे दिन भायो शोक के सब्दाह जी पनी अहाँ प्राणिनाह जी को समक्षे मा उपस्तीत होनी थी ते तीने खेर प्राणिनाह जी ले के सब्दाह जिलाए वन्नुभयो के सब्दाह से ते मिलाए पनी म योटा सेवाकार रेशाँ पेद दोचू धाम्धनी को आग्या द्वारा मेरो समय मा जथी पनी बाणी हरो अवत्रन भयकाशन इबाणी हरो भिन्न भिन्न इस्तान मा अलक अलक रूप मा आवद्दशन इस सवी बाणी हरो लाई संकलन करे रेवटा ग्रंथ को रूप मा जिल्दवाद ने कार्यति मिले गरनो तार्तम बाणी सरुव साहेव को जिल्दवाद ने सेवा महमत्दी प्रणिनाजिले के सब्दासिला सौपीन भायो ते तिने खेर साथ मा लाल्दासि महराज उपस देच हो लां थियो ते शोत धेरे जना सुन्दर साथ हरू तेहां उपस देच हन तर लाल्दासि महराज लाई प्रणिनाजिले भन्न भायो लाल्दासि ना जाने तिमी पनी मेरो साथ मा सरीर सोड़र परम्धाम जाने सोची रहें कोहलाओ तरम ति मिलाए होकुम गर्द हो आग्या गर्द हो ति मिले बित्तक लेखने कार्य पुरागर सÕγ जवसम्म बित्तक लेखने सिवा पुरा धेटंगो तवसम्म ति मिलाए परमधाम जाने मेरो आग्या दलाक से परухड को सकतों इस यह रोलाक स्वस्माय को स्वस्माय आधया को है संग अहले बित्त को रूप मालेखनों किनवने महामत्दी स्वामे स्ट्री प्रणिन्याह जे श्वयम लेपनी यो बाणी कसको लागी दिन भायो श्वयम प्रणिन्याह जे आफनों वाणी मा वन्योंचा पिछले साथ आवेगा क्यों करा प्रकास बचन हिदय धारा चारणे है सो तेतो आवे सही पर पिछले साथ कारणे बाणी कही अईले मेरु चरन सरण मा भय को अी आत्मा हरूता राज्जी को क्रिपा द्वारा सभी परम्धाम जाना सक्छन तर पचियाओने सुन्दर साथ हरू पचियाओने आत्माहर ले परम्धाम जानको लागी मारगन निर्देशन कसले करनेशन अथाबा परम्धाम को चिंतन कसली करना सकनेशन तपीशले सात कारणे बाणी कहीं पचियाओने सुन्दर सात को लागी मैले बाणी राखी दिये कुछू बाणी को अध्येन बाणी को चिंतन बाणी को निरिध्यासन जसको मा ध्यमबाटा आत्माहरू परम्हाम सम्माओन सब्तशन भने शोई अनुसार महमती प्रणिनाह जी बन्नोंच बित्तक ग्रंथा लेखर तैयार करा ताकि पचियाओने सुन्दर सात को लागी योटा आदर्स ग्रंथा मार गर निर्देश ग्रंथा होस। लाल्दाशी महराज लाई जब प्रणिनाँजी ले बित्तक लेखने सेवा कार्ये शोँपिनु भायो लाल्दाशी महराज वन्नुँँँच ले प्रणिनाँजी हजुर भंदे उन्चा सदगूर महराज देखी लिएर सारा वित्तक को प्रसंगला उल्लेह करनू लेखनू तर मत हजुर को चरण सरण मा सूरत देखे अगाडी मात्र चू त्याहा देखे अगाडी का प्रसंग हरू शवे मा आखों देखे हाल चू केई जानकारी केई उल्लेह करना सकता शू तर त्याहा देखी पचाडी को त्यो भंदा पैला को कुरा हरूता मैली प्रतक्षी रुप मा देखे को चूईना अनुभाव गरेको चूईना त्यो कुराला मा कसरी वित्तक को रुमा दर्शावनो सकता सू तेती हरा प्राणिनास चीली ओ भाव वेक्त गर्न भयो लाल्दासी तिमी योटा माध्यम बना तिम्रो अंतर हिदै भित्र वशेर माफे वित्तक लेखने शू महमती प्रणिनाह जी लाल्दाशी महराज को रिदय धाम वित्र विराजमान होनु भायरा श्वेम युब बितक लेखन को लागी तैयार होनु भायो इसरी लाल्दाशी महराज लाई महमती प्रणिनाह जी ले आफनो समय को अंतीम कालमा सारा ब्रह्म सिष्टी हर को लागियोटा मार गर निर्देशन गरंथा बित्त गरंथा लेकने हुकुम गर नुगायो आव तिहां चारे तिर सुन्दर साथ हरो जो विरह गरी रहे का सन रोई रहे का सन तड़पी रहे का सन सुन्दर साथ हरुले के खाय का सैनन पानी फिये का सैनन ती सुन्दर साथ हरुलाई प्रणिनाह जिले अवा छिटो भंदा छिटो खिचडी तयार गरेरा सवै लाई खिचडी प्रशाद गरहन गरने आगरहा गरन भायो सुन्दर्शाथ हरुले खिचडी तैयार गरर प्रणिनाहजी स्वैमलाइपनी भोग धरावन भायो अनि सुन्दर्शाथ खिचडी प्रशाद भी तरण गरन भायो यो स्रावन कृष्णा तीज को संध्या को समय को गरा हो तेश पच्ची फेरी प्रणिनाहजीले मौन धारन गरन भायो समय वेतीत हुदै अगाडी बढ़ियो तीज को रात्र को समय वेतीत हुदै हुदै जब तीज पुरा भायरा चौंती सुरोहन को लागी दोई घडी समय बांके थियो तेही समय मा अक्षराती धामदनी सुरोप महमती प्रणिनाह जिले आफनो पंच भावतिक सरिलाई सांत गरन भायरा परम्धाम गमन हुन भायो बलोस्तरी प्रणिनाह थि प्यारे की चौंती को सुरोहन को लागी दोई घडी समय जब बांके थियो प्रणिनाह जिको धाम गमन भायो अब प्रणिनाशी को धाम गवन भायतों वहां कुंचे धाम में जान भायता बन्दा पहलाने वहले वाणी को मैं ध्यम बठ संकेत गरन भायको थियो अब हुकमें द्वार खो लिया लिया अपने हात हुकम दिल मोमिन के आय के अर्ष कर बैठे खसम अब इस सवे जागनी को कार्य हरु हुकम लाई सौपी न भायरा अक्षिराति धामधनी सरूप महमती प्रणिनाशी महराज दिल मोमिन के आय के अर्ष कर बैठे खसम शुन्दर्शाथ को रहिदय लाईने परम्धाम बनावन भायरा महमती प्रणिनाशी सरूप शुन्दर्शाथ को हिदय रुपी परम्धाम मा बिराजमान हुन भायो जहां एक वर्ष पहला नई बाई्जु महराणी श्यामा स्तृरुप जानू भायरा सुन्दरशाथ को रहे outtaे माधाम दनी स्तृरुप प्राणिनाठी को लागी शुक सेज्ज तयार गरर स्वागत को लागी तयार होनां त्यो ससरीर रूप बाट प्रणिनाह जी को धाम गवन भायो चौंथी तीथी को दिन भरी सुन्दर साथ को दर्शन को लागी प्रणिनाह जी को सुरूप लाई पद्रावनी गरेर राखियो किन वने सुन्दर साथ हरो देश बिदेश मा चरिये का चन टाडा टाडा का सुन्दर साथ हरो प्रणिनाह जी को दर्शन को लागी आउदे हुनां चत्यों खबर आई रहे कुछ जव पंचमी थिको दीन आयो पंचमी थिको दीन अव महमती प्रशनाषी को सरूप लाई बंगलाजी मंधीर बाट गुमन्जी मंधीर में पद्राउनी गरियो जो आजा हमी पन्नाजी को दर्शन करना जादा जहां बंगलाजी को मंदीर सा तेस इस्थान में प्राणिनाह जी ले एक हार वर्ष सम्म लिलागर्न भायो जहां नेरी सारा बाणिहरो अवत्रन भाय को हो बने गुमण जी को मंदीर प्राणिनाथ जी को धाम गमन भाय पची सत्रसो एकाउन न स्त्रावन क्रिष्ण पंचमिती थी को दीन प्राणिनाथ जी लाई गुमण जी को मंदीर मा पद्राईयो बलोस्तरी प्राणिनाथ प्यारी की तेश पची सुन्दर सा धरू आपनो आपनो सेवा कार्ने म लागनो होदा छा लालाश्री महाराज ले अव बिचार गरन भयो मलाई धाम धनी सरोप प्रनीना जिले आज्या गरन भय को छा विताक लेखने कार्य जवसम यो विताक लेखै रम पुरा गरन सकती ना तवसम धनी ले मालाई परम्धाम जाने हुकुम गरना भाय को चाहिना भने अब मेले यू सेवा कार्य लाई सर्व प्रतम पुरा गरनो चा अब पंचमी चीथी को दिन ने जव प्रणिनाशी लाई गुमर्जी माँ पद्रावनी गरियो तेश पशी अब लल्दाशी महराच धामदनी शरूप प्रणिनाशी महराच लाई अपनो रिदायमा बिराजमान गरावनों भायरा वहाँ को आग्या अनुशार नई बितक लेखने कार्य प्रारंब गरनों हुदाश देन भरी वहाँ बितक को चौपाई हरू लेखनों हुदाथियो संध्या को समय मा तेई चौपाई हरू संदर सातलाई पाठ गरेरा अनि तेसको के अर्था खुलासा गरर समझावन हुदाई हुदाई स्त्रावन क्रिष्णा पंचमी तीथिको देन देखी प्रारंब गरनों है को भाध्र क्रिष्णा सब्तमी तीथिको देन सम्मल गायर वहले यो वितक ग्रंथ लेखेर तैयार गरनों है अणि यो वितर ग्रंत लाइं बंगलाजी को मंदीर को आशन जहाँ प्रणिनाजी को पद्रावने हुदा थे ओ तेही आशन मा पद्रावने गर्न भायो लालदसी महरास ले साश्ट्रंग दन्वत प्रणाम गर्न भायो तेही समय देखी प्रतेक वर्ष तेही घड़ी तेही पल तेही इस्तितिलाई आद गरदै स्रावन कृष्णप तीज दिथी को दीन उपवास वस्ने अनि संध्या को समय में प्रणिनासी महराज को हुकुम अनुसार चसरी सुंदर साथ चीहरले खिचडी प्रशाद गरहन गर अनि संध्या को दीन प्रणिनासी को धाम गमन को विरह वानी गायन गरदै उपवास वस्ने अनि पंचमी तीथी को दीन देकी वितक चर्चा प्रारम्म गरने अनि भाद्रक्रिष्ण सप्तमी सम्म एक महिना सम्म यू वितक को चर्चा स्रवन गरने अनि कहीं चर्चा गरने तिस्तोखाल को विवस्ता हुदैने भने पने सुन्दर्शाथ हरु आफेने यो चोपाई हर को फार्थ करे रहा जोन घडी जुन इस्तिती को याद गरने अने राज्जी महराज को लिला सद्गुर को लिला प्रणिनासी को लिला ब्रह्म मुणी हर को धर्म प्रति को ब्रह्म आत्मा को आपाविती यो सुन्ने सुनावने प्रचलन एशरी स्रिक्रिष्ण प्रणामी धर्म निजानन्द संप्रदायमा सुरुवाद भयको प्रसंग हो शोई अनुरूप जशरी सत्रसो एकाउन्नको समया स्रावन क्रिष्ण पंचमी धितिको दीन बाट लाल्दशी महरासली बित्तक लेखन प्रारंब गर्न भयो शोई परंपरालाई गुरु परंपराले अगाडी बढ़ाउंदे ल्याउन भयको प्रसंग अनुसार आज स्रावन क्रिष्ण पंचमी धितिको दीन बाट लाल्दशी महरासली बित्तक लेखन प्रारंब गर्न होदा छा हविश्य पुराण में राजा कहे जुग चार बचन जोहे ब्यासके ताको करो विचार बलोस्तरी प्राणे नात्य प्यारे की लाल्दशी महरासली बित्तक लेखन प्राकरण को प्यार चावपाय माने सास्त्र को साक्षी बाट बित्तक प्रारंब गर्न हुग किनत भन्दा महमती प्राणिनाजी श्वैंपनी बाणी मा भन्णोंच बिना पुराण प्रकास ना हो वही सास्त्र बिना कौन माने सास्त्र को प्रमान बिना कसेली जुन को रला विश्वास करना सकते न सास्त्र कुरान पुरान भने को तार्तम को लागी प्रामानिक ग्रंथ हो तेस कारण प्राणिनास दिले वन्वयो या कुरान या पुरान ये दों कावज प्रामान या के मगज मायने हम पास अंदर आए के खोले प्राणिनाथ बेद कतेव ग्रंथ जुन्चा ब्रह्म स्रिष्टी को चिठी हो ब्रह्म स्रिष्टी को लागी तार्तम लाई पुष्टी गरने प्रामानिक ग्रंत हो भविष्य पुराण बाट प्राणे नास जिले यहां किना बात शुरू गरन भायता बन्दा भविश्य पुराण मा भविश्य मा हुने कुरा हर को लेह करिये को छा रो और को कुरा भविश्य पुराण मा चार युको राजा हर को केई प्रसंग मा थी चर्चा गर्न भाये को छा तो यहां चार युको राजा को प्रसंग कीना आवसेख चा बंदा महमती प्राणिनाः जी महराज 28 कली को बिज्या विनंद निश्कलंक बुद्धा उतार स्वरुपनों चा बने त्रेता को समय मां मरियादा पुरुषोतम भगवान रामचंद्र जी कीना आउन पर्यो कीना अधर्म को अवतार रामन को आगमन भयो द्वापर को समय मां लिला पुरुषोतम भगवान श्रीकिष्ण को आगमन कीना हुन पर्यो अधर्म को सरोप कंश को पहला आगमन भयो भगवान ले शास्त्रमा बचंदिनु भैकुषा यदा यदा हे धर्मस्य ग्लानिर भवती भ अभ्यद्धानम धर्मस्य तदात मानम स्रजाम्याःं परीत्रानाय सादुनम बिना साय च दुश्कृताम धर्मस्टा पनार्थाया संभवामी यूगे यूगे जब जब संसार मा धर्म को ना सुचा पापी हर को बरिद्धी हुदाचा ते दिखर भगवान पर्मात्मा को शक्ती धर्थी मा धर्म रक्षा को लागी कुनेपनी शुरुक मा अनुहन चा त्रेता को समय मा रावन को अत्याचार को बिरुद्ध मा धर्म रक्षा को लागी भगवान राम चंद्र को आगमन भयो द्वापर को समय मा कंश को अत्याचार को बिरुद्ध मा धर्म रक्षा को लागी भगवान स्रीकृष्ण को अवतरन भयो भने कलियोग मा विजया भेनन्द निषकलंक बुद्ध वतार को सरुःप मा महमति प्रणिनाः जे आउंदें उनहं जबने अधर्म को सरुःप कलियोग को सरुःप आउने भविशे वानी कस को गरियेगे चाता बंदा आउरंग जे बात्सा को रूप मा कलियोग को आउतार आउने छा भने रा यो कुरा संकेत गरिये को छा आउरंग जे बात्सा भने को कलियोग को सुरूब हो तर एकई चोटी आउरंग जे बात्सा को कुरा गर्दा खेरी કરાલાય વिश્વાસ ગરલા યનગરલા સાસ્તરસમતુ હો ભાણલા યનમાણલા तेश कारण कलियों को आवरंग जे बाचा सम्मा आवनको लागी कलियों को राजा हरू त्यों बन्दा पहला द्वापर को फिरी त्रेता को होंदे शत यूग देखिको चार यूग को राजा हर को प्रसंग यहां खुलासा गर्नों को आउचित त्य वने अनि यू भविश्य पुराण को आनि चार यूग को राजा हर को कुरा यहां कसले गर्नों भाईको होता यू बचन कसको होता बंदा प्राणिनाची बन्नों छा बचन जो है ब्यास के ब्यास जी आनिकी हिंदु धर्मा का गुरु बेद ब्यास जी जसले चार बेद, चार उपबेद, शट दर्शन, अठार पुराण, एक स्वाट उपनीशत, एतिहांस, ग्रंत हर को रचना गर्नों भाईयो वहां है ले नहीं बविश्य पुराण अंतरगत चार यूग को राजा हर को कुरा गर्नों भाईको छा ताको करो विचार तिस वि भुआज़़कि शेम्य विचार गर्नों भाईको देस तो प्रकारले लालाशी महरास यहां बताऊं में भाईक लितिहांस ती सवीको चर्चा परी चर्चा गर्ने हो बनेत काफी समय लाइक schneية जोने राजा हर को नाम उल्लेक गर्नों भाईको छा ते नाम हर को हमी यहाँ उचारण गरने शों रएश्कु आशाय मेले भनी हालें कलियोग को सरोग अवरंग जे बात्सा सम कसरी आई कोगियो त्योग रा बताऊनों को लागी यहाँ चार यूग को राजा हर को नाम बताऊनों भाय को शा रहा यहां लाल्दाशी महराज सर्व प्रतं सर्व प्रतं सत्यूग को राजा को चर्चागर नहुंच सत्र राजा सत्यूग में एक कहो राजा कृत तीना अपनी भुगती तापर भयो कृत दत्त शर्व प्रथम सत्यूग में सत्र जाना राजा हरुबाई तेस्वा शर्व प्रथम क्रीत तेस्पची क्रीतदत फिरी अंत अनि मुझकुंदभा तेस्पची भैरवानन्द फिरी कम्मो आद भरनाकुष प्रलाद बली लोचन बली भोगत तेस्पची लोचन बली बानाशुर कपिलाक्षय, कपिलभद्र, जराशरी, धुम्र रिशी, इस तो प्रकार ले, सत्य युग को सत्र राजाहर को नाम को चर्चा गरियो 33 फेरी त्रेता युग मां 29 राजाहर भाए, तती 29 राजाहर को नाम यहां लाल्दाशी महराज के उल्लेह करन भाए को छा प्राथमतो ब्रह्मा कहो क्रथम ब्रह्मा, तेश्वचिवेरी मारीज, अनि कश्यप, शुरज, तवच्छत्र, अच्छ्यभा, अरण्यभा, विश्वामित्र, महामंत्र, चिमन्द, भद्र उदवन, त्रिशंख, हरिश्चंद्र, रोहितास, मांधाता, सगर, आशामित्र, भगीरत, दिलीप, रगु, अज़, दसरत, रामचंद्र, लव, अंतभान, कयलखी, बवर्वान, सुदर्शंज, अनि अग्निवरनगरी, इस तरी त्रेतायोको 29 राजहर को नाम को चर्चागरियेको छा, तेश्वचिवेरी द्वापर युग मां 19 राजहरु भाई, 19 राजहरु मद्दी सर्व प्रथम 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 तो इंद्र नाम प्रथम इंद्रभै, तेश्वचि चंद्रमा, फिरी पुरुवा, अनि तेश्वचि आया, निरमोक्षय, तेश्वचि शान्तानू, अनि चित्र राजह, तेश्वचि बिचित्रा, अनि व्यास, मां जय गरी दाप पर युक मां उन्नीस राज प्रम को नाम उले करन भायो अब कहुं कली जूग के प्रत् समतों जदुनाम सर्व प्रतम कलिएउग मां जदुनाम राजा भई थेश्चापाँ महीपाल गंदरवसेन विक्रमा दित्य विक्रमा चक्र भोज थेश्चापाँ आ अब साहा जहाँ देखी पछी के बन्नूंच ता उपर औरंग जेवा ये कली युग के नाम आगे अवतार होएगा बुद्ध कल के इस ठाम ज़शरी महिले पहला नहीं भने यो प्रथम प्रकरन में चार युग को राजा हर को ले गरनों को मुख्य आशाय भने को नहीं यो प्रथम प्रकरन को 27 नमर चाव उपायमें लल्दस जिले खुलाशा गरनों भायो ता उपर औरंग जेवा ता उपर यानिकी साह जहाँ पछी औरंग जे बात्सा भायें अवरंग जे बात्सा को विश्ण में के भनिये को चा ये कली युग के नाम यो तो कली युग को नहीं स्यूरवभ हो कली युग को अवतार हो अब अवरंग जे बात्सा कलियों को सुरुप को समय मा के भविश्य वानी गरिये को छात बनना आगे अवतार होएगा बुद्ध कल की इस ठाम अब अवरंग जे बात्सा को समय मा नए बुद्ध कल की अवतार धर्ती मा जाहर होने छा इस ठो प्रकारले भविश्य वानी मा भविश्य पुरान गरिये को छा यो सास्त्र को साक्षी लाल्दाशी महराज ले यो पहलो प्रकरण मा भुमिका को रुप मा राखनो वायो तेस्वश्य अवा अंतीम चो पैम के वन्नोंचा श्री महमती कहे साथ जी सास्त्र कहे यो कर आगे अपनी भीतक का शो लीजे चित्त धर वलो स्री प्राण नाथ प्यारे की लाल्दाशी महराज वन्नोंच श्री महमती कहे साथ जी तब यहां लाल्दाशी महराज ले रेखनु भाई को भी तक तर भी तक मां महमती चाप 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 इसको आशे के हो बंदा महमती प्राणिनाफ जी स्वयम लाल्दा शी महराज को अंतर हिदय मां बिराजमान हुनुण्छ 만들어 आर्थ। अर्थम महर्णेवर महांती स्ववें प्रंणाजी को तैल हो। यहां और को भाव को अर्थके देखें चे बंदा महमती स्वामी स्त्री प्राणिनाह जी महराज ले लाल्ला शी महराज लाइपनी महमती पद वाट बिवुशेद गर्न भाय को थियो जब प्राणिनाह जी पन्नाजी मा जागनिला गरदे हुनां थियो चर्चा गरदे जान हुने क्रम्मा जब परम्धाम को वर्णन गर्न हुदे परम्धाम को आड़ सागर्म प्रसंग पुग्यो आड़ सागर को प्रसंग बर्रन हुदै गर्दाखिरी धेरी जना त्यहां विशिष्ट सुन्दर साथ हरु बश्णु भाय को ठाउमा प्राणिनाशी ले भन्नु भायो तपैंहरु मद्दे कशेले परम्धाम को आर्श आगर लाई एकई चाव पैमा भन्नशक्न होंचा वने वन्नु भायो सबई जना मौन भाय लाल्दाशी महराज ले भन्नु भायो हे धनी हज्जुर को आग्या होंचा वने मकोशीश करनेचु रणिनाशी ले आग्या दिन भायो लाल्दाशी महराज अब भन्नु छा नोर नीर छीर दधी सागर ग्रेत मधु एक ठावर रस सर्वरस सागर तीन चरण इसरी पुरा होदाश तर तीन चरण वाने आठई सागर को नाम समावेश कराई दिन भायो अब चौंथो चरण स्वयम प्राण जिले थब दिन भायो बिना मोमिन न पावे कोई आवर इसरी जब प्राण जिले चार चरण इनकी एक ठाव पायमा आठई सागर को नाम इंकेद गरने हुकुम गरन भायको तर लालदाशी महराज ले तीन चरण वाने जब आठई सागर को नाम राखी दिन भायो प्राण नाचिले लालदाशी महराज को यो वुद्धी यो छमता यो चिंतन देखेर अत्यंत गदगद ओन भायो अनि लाल्दाशी महरास लाई पनी आफने महामती पदबाट विभुशीद गरन भायो लाल्दाशी आज दिखी तीमी पनी महामती पदबाट विभुशीद भायो राणी नाची स्वैम ले लाल्दाशी लाई महामती पदबाट विभुशीद गराऊन भायो यो भाव बाट हेर दाफिरी लाल्दाशि महरास लिजब धामदनी को आज्या वाट बितक लिखने कार्य गरन भयो अफनो नाम राफन भयना दाम्दनी शुरुपले दिन भायको महमती टाइटल महमती पद जुन्चा त्यू महमती पद लाई यहां वितक्मा प्रस्तुत गर्न भायो तेस कारणी यहां लाल्दाशी महराज स्वयं महमती शुरुप हुनों छा यो भाव बाट पनी हामी भाव बेक्त गर्न सकत शूं तो महमती लाल्दाशी महराज अथा बाब लाल्दाशी महराज को अंतर हिदय वित्र महमती प्राणीनाः जी सास्त्र कहे यों कर सास्त्र ले इसरी बताएको शब हविश्यमानी गरियेको शा आगे अपनी बितक का सोलिजिये चित्त धर अब अगाडी जुन बितक हामी प्रस्टोत गरन गई रहेका सोँ स्रवन गई रहेका सोँ अथाबा लाल्दशी महराज की अगाडी बितक का जतिपनी चे उपाहरू चिंतन गरावनों है को छा यो वितक से कसको वितकत भन्ना आपनी वितक आपनी यानिके आत्मा को वितक ब्रह्म सिष्टी को वितक आत्मा को ब्रितांत शो लिजे चित्त धर यो वितकला हमिले चित्त मा धारन गर्ण परद सा रेधाय मा धारन गर्ण परद सा किन भने यो हामरे आपने आपावीती हो महमती प्राणिन्याजी बाणिमा वन्नुँच एक कीव कर जिन जानो मन श्री धनी जी लियाए धामसे बचन्न यू बाणि कुने कविता होई न धामदनिले अफनो आवेश सत्ती द्वारा आत्माहर्रा जागरीद गराउनको लागी लियाउन भायको यो जागरीद बाणि हो तेसकारन वन्नुँच ए बाणि चित्त दे सुन्यो साथ क्रीपा कर कहे स्री प्राणे नाथ यो बाणिलाई च बित्त देरस्रवनगर धामदनि शरुपले क्रीपा अगरण बताऊनु भायको गुराहो शोई अनुसार लाल्दाशी महराज यहां वन्नुच यो कशेई को कथा होई न बितक लाई कशेले कथा वन्ने सब्द पनी प्रयोगर संतर सुन्दर साहजी बितक कथा होई न कथा बितक मात आफने ही पुराह रचा अंच आगे अपनी वितक क तेस कालनी यो चरचा हो बितक को चरचा को प्रसंग लाई शोँ लीजिये चित्त दहरा चित्तमा धहारन करनो परद सा रिदायमा धहारन करनो परद सा लाल्दशी महराज स्वयम ले इसरी संकेत गरनुभाय को छा इसरी निर्देशन गरनुभाय को छा ता प्यारे संदर साह जी बितक चर्चा को आज प्रत्थम दिवस को प्रसंग मा भुमिका को प्रसंग को के साराम सभाओ है रहा हमिले चर्चा गरियों जसमा बितक को लेखा खोओ नंच यो बितक को रचना को शरी भायो यो एक महिना सम्मा आज देकीने हमी बितक चर्चा स्रवन गरने इसमा के अर्था सः ABC बितक स्रवन गरनुभा ने के É ओचित्य हो ई प्रसंग हरुमा ती हमीले चर्चा गरियों आजको प्रसंग हमी चवपै दोहरार यहीं विश्राम गरनेशों रद दोस्त्रों प्रकरन बाट ब्रह्मा आत्मा को आपा विती जुन बृतक को चर्चा गर्न भायको छा दिन प्रती दिन चर्चा को प्रसंग अनुशार हमी विशेवस्त दोहर लाई अगाड़ी बड़ाओ दे जाने छों इने सब दहर को साथ चवपै दोहरारा म प्रसंग लाई यहीं विश्राम दिने चाहांचो बलो स्री प्राण नात्य प्यारी की स्री महमति कहे साथ जी सास्त्र कहे योंकार आगे अपनी बितका सोली जे चितधार सोली जे चितधार बलो स्री प्राण नात्य प्यारी की प्राण नात्य प्राण